हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज होने वाली है आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और इस वीडियो से आपके ये मान के चलिए कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कराने वाला हूं NCERT का कंटेंट जो कि आपके एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। जितने भी क्वेश्चन आपके आज तक ऑनलाइन एग्जाम में या ऑफलाइन एग्जाम के अंदर लिए हुए वो सब आज की वीडियो के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे और इससे आपका जो NCERT है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज की बड़ी महत्वपूर्ण वीडियो की, जिसके अंदर आपका टोटली आपको NCERT पर आधारित आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक एक करके जितने भी क्वेश्चन आज तक आपके एग्जाम में पूछे गए वो सब इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं। ये आज आपकी क्लास थर्ड है। क्लास थर्ड का मैं जितने भी क्वेश्चन आंसर आया जो आज तक आपके CTET के एग्जाम में ऑनलाइन ऑफलाइन में पूछे गए हैं वो लगभग सभी क्वेश्चन आज की वीडियो के अंदर मैंने लिए हुए हैं। इसके बाद फोर्थ की कराऊंगा, फिफ्थ की कराऊंगा, इस तरीके से मतलब ये NCERT को मैं आप लोगों के लिए कराने वाला हूं। तो आज आपकी क्लास थर्ड की संपूर्ण NCERT होने वाली है कि जिस पर आपको थर्ड क्लास पर आधारित जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो सब आज की वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। साथ में एक तरीके से आप इसको अपना टेस्ट भी लेकर चलिए, क्योंकि मैंने NCERT के आपके कई सारे टॉपिक करा चुका हूं, जानवर, पक्षी, पौधे, उसके अलावा ट्रेन वाला ये क्वेश्चन, ये सब मैं आपको मैप वगैरह सब करा चुका हूं। एक तरीके से आज आपका टेस्ट भी हो जाएगा। ठीक है, और आज क्वेश्चन 30-35 नहीं है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन आज मैंने लिए हुए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज आपके NCERT के खात्मे की ओर। ठीक, उसके अलावा भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि उसके बाद आपको और भी NCERT का कंटेंट मैं इसी प्रकार दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि बाकी वीडियो भी आपको मिलती रहे। ठीक, तो चलो भाई आ जाते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं और क्या क्या क्वेश्चन, किस तरीके के क्वेश्चन लिए हुए वो सभी आज की वीडियो के अंदर हमको देखने को मिलने वाला है। ठीक है जी, सभी को गुड इवनिंग, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलो भाई शुरुआत कर लेते हैं। सभी का गुड इवनिंग मेरे पास आ गया है, जल्दी जल्दी अब इसको स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, और वीडियो के एंड में अपना स्कोर बताना और फिर देखना कि भाई आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है, बट ईमानदारी से अपना स्कोर बताना, ठीक है, चीटिंग मत कर देना कोई भी। देखिए पहला क्वेश्चन सामने जो आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन आपको बहुत आसान लगेंगे, पहले से पढ़े हुए लगेंगे, कुछ क्वेश्चन में आप लोग फंस भी सकते हो, तो देखते जाना कितना स्कोर आज की वीडियो के अंदर आप लोग करते हो। ठीक, क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि रीता अपने नौकरी वाले माता पिता, छोटे भाई, दादा दादी, चाचा एवं उनके परिवार के साथ रहती है। ठीक है, तो इस प्रकार की जो परिवार व्यवस्था है उसको क्या कहते हैं, ठीक, अब वो आपको बताना है। ये जो परिवार से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, आपके NCERT के अंदर चैप्टर दिया हुआ है परिवार के ऊपर, जहां पर वो चीजें बताई हुई है। ठीक है, तो वहां पर बेसिकली तीन चीजें वहां पर दी हुई है, आप लोग सामने आंसर लगाना आप लोगों ने शुरू कर दिया होगा। तीन चीजें वहां पर दी होती है। ठीक है, एक तो होता है आपका एकल परिवार, एक तो होता है आपका कौन सा एकल परिवार न्यूक्लियर फैमिली, और एक होता है आपका संयुक्त परिवार। एक कौन सा होता है आपका संयुक्त परिवार यानी कि ज्वाइंट फैमिली, ठीक है। अगर मैं एकल परिवार की बात करूं, न्यूक्लियर फैमिली की बात करूं, तो एकल परिवार में सिर्फ माता पिता होते हैं, ठीक है। एकल परिवार में सिर्फ माता पिता यानी पेरेंट्स होते हैं और उनके बच्चे होते हैं बस, और यहां पर कोई भी सदस्य ऐड नहीं होता एकल परिवार के अंदर। लेकिन जैसे ही संयुक्त परिवार की बात आती है तो पेरेंट्स और बच्चे, माता पिता के अलावा अगर कोई भी अन्य सदस्य यहां पर ऐड हो जाता है तो वो समझ लेना वो आपका संयुक्त परिवार हो जाएगा। चाचा चाची, ताऊ ताई, मामा फूफी, दादा दादी, ये सब आपके क्या हो जाएंगे, ये आपके फिर संयुक्त परिवार के अंदर आपका हो जाएगा। एक और चीज आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, वो देखने को मिलता है फैमिली ट्री। क्या देखने को मिलता है? वो देखने को मिलता है आपका फैमिली ट्री देखने को मिलता है, यानी कि वंश वृक्ष आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो फैमिली ट्री I hope आप लोगों ने स्कूल के अंदर बनाया होगा या देखा भी होगा। तो इस तरीके से मान लीजिए ये फैमिली का ट्री मैंने ब-, ब-, इसको बना देता हूं, ये रही हमारी फैमिली ट्री, ठीक है। तो यहां पर कौन हो गए फैमिली ट्री में, या हो गए माँ, या हो गया पापा हो गया, ठीक है, ये हमारे माता पिता हो गए। इस फैमिली ट्री के बाद यहाँ पर क्या हो जाएंगे, ये इन दोनों के यहाँ पर अलग अलग हो जाएंगे, यहाँ पर बच्चे भी हो जाएंगे, यहाँ पर दादा दादी भी हो जाएंगे, बच्चे भी हो जाएंगे, यहाँ पर दादा दादी भी हो जाएंगे, ठीक है, और माता पिता के यहाँ पर बच्चे भी हो जाएंगे, ठीक है, माता पिता के बच्चे हो जाएंगे, लड़की हो चाहे आपका लड़का हो। तो इस तरीके से पूरा क्या होता है, ये पूरा आपका इस तरीके से फैमिली ट्री होता है, वंश वृक्ष होता है। तो फैमिली से संबंधित जितनी चीजें थी वो लगभग आपके NCERT में इतनी दी हुई है। तो आप लोग मुझे बताइए कि क्या आपकी फैमिली एकल परिवार है, सिर्फ आप लोगों के माता पिता और आप मतलब आपके बहन भाई रहते हैं, या फिर आपकी ज्वाइंट फैमिली बढ़िया है? और ये भी बताओ कौन सी फैमिली इन दोनों में बढ़िया होती है, ठीक है। अब क्वेश्चन के अंदर देखो इसने सारे आगे माता पिता, छोटा भाई भी, दादा दादी, चाचा भी, उनके परिवार भी, मतलब पूरा कुनबा सारा इकट्ठा हुआ पड़ा है, ठीक है। तो अब आपको बताना इस प्रकार की परिवार व्यवस्था को क्या कहते हैं। मातृवंश परिवार जिसमें रीता की माता मुखिया है, ठीक है, तो ऐसा भी नहीं है भाई आपका। पितृवंश परिवार जिसमें रीता के पिता मुखिया है, ठीक है, ऐसा भी नहीं है आपका। एकल परिवार जिसमें उसके माता पिता दोनों का काम करते हैं, एकल परिवार में सिर्फ माता पिता आ जाएंगे, इतनी बड़ी फौज देखने को नहीं मिलेगी। इतनी बड़ी फौज किसके अंदर आएगी? इतनी बड़ी फौज आएगी आपकी संयुक्त परिवार के अंदर, ज्वाइंट फैमिली के अंदर आ जाएगी, जिसमें परिवार के सभी सदस्य एक साथ रहते हैं, चाहे अपना प्यार के थ्रू रहे, चाहे अपना जलन आपस में भी कभी-कभी हो जाती है उसके माध्यम से रहे, बट सब एक साथ यहां पर रहते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका फोर्थ आंसर यहां पर सही हो जाएगा, ये आपकी ज्वाइंट फैमिली हो जाएगी। कौन सी ज्वाइंट फैमिली हो जाएगी, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताओ ईमानदारी से, ज्वाइंट फैमिली बढ़िया होती है, न्यूक्लियर फैमिली बढ़िया होती है, उसके ऊपर नजर डाल ले। ज्वाइंट फैमिली <laughs> कभी पढ़ना, हर दोनों के अपने फायदे भी है, दोनों के अपने नुकसान भी है, ठीक है। तो कभी भी ये मत कहना कि ज्वाइंट फैमिली बढ़िया होती है क्योंकि मेरी ज्वाइंट फैमिली है, क्योंकि मेरी न्यूक्लियर फैमिली है, ऐसे मत करना। न्यूक्लियर फैमिली के अलग फायदे हैं, ज्वाइंट फैमिली के अलग फायदे होते हैं, ठीक है, तो ऐसी बात नहीं होती। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, यार बहुत आसान सा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह ईवीएस पाठ्यक्रम में सुझाए गए छह थीम में से चार को सही से प्रस्तुत करता है? यार बताओ, ईवीएस की छह थीम पूछ ली, तो ये तो आप लोगों को सभी को पता होगी, मेरे ख्याल से बताने की जरूरत भी नहीं है इसमें आपको, ठीक है। यहाँ पर आपका क्वेश्चन मैंने बार बार बताया हुआ है कि एक आपका कंटेंट में आता है, एक आपका पेडागोजी के अंदर आएगा, एक से ज्यादा भी आपके क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये भाई आपकी छह थीम पूछी हुई है और हर बार ये मतलब एग्जाम में डेफिनेटली ये क्वेश्चन आता है। तो छह थीम देख लेना भाई आप लोग, प्लांट नहीं है आपकी सब थीम के अंदर हो जाएगी, family and friends, food, water and travel, चार तो यहाँ पर इन्होंने दे दी। जरा कमेंट बॉक्स के अंदर दो और मुझे बता दो, दो और कौन सी थीम यहाँ पर बची है, ये तो छोटा बच्चा भी इसको बता देगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा अगला क्वेश्चन। बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि, अब NCERT की शुरुआत में आपके लेसन के अंदर एक फोटो दी हुई है, यहाँ पर ऐसे भैंस है और उसके ऊपर बगुला बैठा हुआ है, ठीक है, और उसी के नीचे दिया हुआ है आपको, आज जहां पर बात की हुई है सहजीवी की बात की हुई है, ममल्स की बात की हुई है, या आगे एक्सरसाइज के अंदर बच्चों की रेप्टाइल वगैरह की बात की हुई है, वो सब एक एक करके हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो बगुला भैंस पर बैठता है, क्यों बैठता है भाई? आप लोगों ने देखा है ना, गांव के अंदर देखा होगा, भैंस के ऊपर बगुला बैठा रहता है और भैंस भी आराम से बैठे रहने देती है, ठीक है। अब बेसिकली ये रहते हैं आपके सहजीवी रहते हैं, ठीक है। ये क्या रहते हैं आपके सहजीवी रहते हैं, जो एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, ठीक है, एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं अपने प्रॉफिट के लिए, अपने लाभ के लिए, खाने के लिए, किसी भी प्रकार से एक दूसरे के ऊपर निर्भर रहते हैं। अब बगुला क्या काम करता है, इसकी पीठ पर बैठकर जितने भी यहाँ पर कीड़े होते हैं उनको यहाँ पर खा जाता है। तो बगुले को यहाँ पर खाना मिल गया और यहाँ पर जो भैंस होती है, भैंस को फ्री के अंदर उन कीड़ों से छुटकारा मिल गया जिससे उसको प्रॉब्लम हो रही थी, जो उसको नुकसान पहुंचा रहे थे यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग समझ गए इसके बारे में। एक इसके अलावा एक होता है पैरासाइट होता है, एक आपके परजीवी होते हैं। कौन होते हैं? पैरासाइट होते हैं, यानी कि एक आपके परजीवी रहते हैं। ये अपने फायदे के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं। क्या रहते हैं? ये दूसरों पर निर्भर रहते हैं, लेकिन सिर्फ अपने फायदे के लिए, सामने वाले को फायदा नहीं मिलता, सिर्फ इनको फायदा मिलता है। जैसा आप लोगों ने देखी होगी जोंक, जोंक आपने देखी है ना, जो आपके अगर कहीं पर चिपक गई तो आपका खून पी जाएगी, उससे थोड़ी आपको कुछ फायदा मिलेगा। या जोंक से कहोगे कि और जोंक और चिपट मेरे, ठीक है, अपने और सारे जोंक को ले आ जाओ, पूरा खून मेरा चूस जा, क्योंकि इससे मुझे बहुत फायदा मिलेगा। आपका फायदा थोड़ी, आपका तो खून चूस जाएगी, ठीक है। तो इसके अंदर सिर्फ एक जीव को फायदा मिलता है, पैरासाइट के ऊपर, परजीवी के ऊपर, ठीक है। वो कौन सा पैरासाइट पौधा है जो आपके एग्जाम में पूछा गया था, जरा मुझे बताइए। पैरासाइट आपका प्लांट कौन सा था जो आपके CTET के एग्जाम में पूछा गया था। ऑप्शन मैं आपको देता हूं, कमल का फूल, अमरबेल का फूल, और उसके अलावा सचिन का फूल, और उसके अलावा इनमें से कोई नहीं। बताओ चार ऑप्शन में से कौन सा आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं कि बगुला भैंस पर क्यों बैठता है, उसके बारे में आप लोग यहाँ पर बताना है। बगुला तथा भैंस में सहजीविता का आपका संबंध है, क्या है? सहजीविता का संबंध है। तो भाई आंसर नंबर फर्स्ट यहां पर आपका ये सही हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल पहला आंसर आप लोगों ने यहां पर दिया और यहां पर छह थीम आप लोग बता रहे हो, ठीक है, ठीक है भाई। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ये इस प्रकार के क्वेश्चन है जो NCERT के अंदर बच्चों को एक्सरसाइज के अंदर दी हुई है, ठीक है, जो बच्चों को खुद से सोल्व करने होते हैं, कभी-कभी उनको पेरेंट्स उनको करवा देते हैं, तो इनकी पूरी समरी भी वैसे गूगल के ऊपर दी हुई है, आप लोग टेंशन में मत पड़ना, <laughs> जितनी चीजें मैं करा रहा हूँ या क्लास देख रहा हूँ उनको कर लेना, फिर टेंशन आप लोगों को लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है, हर कोई इसको कर देगा कि नीचे दिए गए जीवों पर विचार करिए, करते हैं घड़ियाल, कौवा, बत्तख, मछली, कछुआ, उसे चुनिए जो अन्य से भिन्न है। ऐसे कई बार क्वेश्चन पूछे गए कि आप बताइए निम्नलिखित जानवर में से या निम्नलिखित जीवों में से कौन सा अन्यों से भिन्न होता है। ऐसे क्वेश्चन CTET के एग्जाम में कई बार पूछे गए। तो देखो यार, कछुआ पानी में रहता है, मछली पानी में रहती है, कौवा नहीं रहता है, ठीक है। घड़ियाल पानी के अंदर रहती है, कौवा कहां पर रहता है? पेड़ पर रहता है, पेड़ की सबसे ऊंची डाली पर अपना घोंसला बनाता है जो कौवा रहता है, ठीक है। तो ये बात आपके किसके बारे में हो गई? कौवे के बारे में ये वाली बात हो गई, ठीक है। आगे देखते हैं अभी आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया आपका मैच द फॉलोइंग. मैंने कहा ना जो आपका शुरुआत का ही जो आपका पेज दिया हुआ है NCERT के अंदर, जो आपका चैप्टर है, वहीं पर इन सभी का आपका जिक्र दिया हुआ है। किस किस का जिक्र दिया हुआ है कि कीड़े कौन से होते हैं, पक्षी का नहीं दिया हुआ, आपके सरीसृप रेप्टाइल के बारे में पूछा हुआ है और स्तनधारी के बारे में भी आपसे पूछा हुआ है। तो इनको आपको इनसे करना है मैच द फॉलोइंग. तो चलो भाई करते हैं मैच द फॉलोइंग मिलकर इसको, ठीक है। अब यहां पर कीड़े दे दिए, तो कीड़ा कौन सा हो जाएगा? कछुआ, कोकरेच, जी हाँ कोकरेच कीड़ा हो जाएगा, जिसको तिलपट्टा के नाम से भी, तिलपट्टा तिलचट्टा के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कोकरेच कीड़ा हो जाएगा, मक्खी हो जाएगी, मधुमक्खी हो जाएगी आपकी, ठीक है, और आपका जैसा कोकरेच यहाँ पर हो जाएगा। तो ये सब मतलब कीड़े, कीड़े होते हैं, इंसेक्ट होते हैं। उसके अलावा बात करें पक्षी की, तो पक्षी कछुआ, चमगादड़, उल्लू। पक्षी कौन सा हो जाएगा? उल्लू हो जाएगा। और उल्लू के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि उल्लू की आंखें कैसी होती है, आप लोगों की तरह, मतलब मनुष्य की तरह सामने की तरफ होती है, मेरी भी ऐसी रहती है, ठीक है। तो आप लोगों की आंखें कैसी है? उल्लू की तरह आप लोगों की आंखें मनुष्य के समान आगे की तरफ आपकी आंखें रहती है, उल्लू की जो आंखें रहती है, ठीक है। और अपनी गर्दन को पीछे लगभग 270 डिग्री के आसपास से घुमा लेता है जो उल्लू होता है, ठीक। ये बात आप लोग समझ गए। तो ये हो गया आपका उल्लू हो गया, ठीक। तो उल्लू समझ गए आप लोग। अगली बात करते हैं रेप्टाइल की। तो रेप्टाइल जो जमीन पर सरक कर चलते हैं वो आपके रेप्टाइल होते हैं। कौन कौन से होते हैं आपका? कछुआ हो गया, सांप हो गया, छिपकली हो गया आपका, ठीक है। तो ये आपके सभी रेप्टाइल होते हैं। उसके अलावा स्तनधारी हो गए जो अपने बच्चों के यहाँ पर दूध पिलाते हैं, उसके अंदर कौन हो जाएंगे? हम मनुष्य हो गए, गाय हो गई, भैंस हो गई, बकरी हो गई, और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके CTET के एग्जाम में पूछा जाता है चमगादड़, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने इसको यहां पर मैच द फॉलोइंग कर दिया। आई होप आप लोगों ने भी इसको कर दिया होगा, ठीक है। ठीक है भाई, बिल्कुल सही। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको ये रहा सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से ऐसे दो जानवरों के समूह को चुनिए जिनके आगे के दांत जीवन भर बढ़ते रहते हैं, अतः वे अपने दांतों को बहुत लंबा न होने देने के लिए वस्तुओं को कुतरते हुए काटते रहते हैं जिनसे उनके दांत यहां पर घिस जाए। तो वो कौन से आपके दो जानवर होते हैं? छिपकली आपका नहीं होगा, पहला गलत, छिपकली नहीं होगा।
चूहा और गिलहरी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? चूहे और गिलहरी के दांत, ये जो आगे के दांत है बढ़ते रहते हैं, जिसकी वजह से चीजों को काटते रहते हैं। अब देखिए चूहे के बारे में NCERT के अंदर क्या दिया हुआ है कि चूहे में जो होती है देखने की जो एबिलिटी होती है, जो देखने की जो क्षमता होती है, वो यहां पर इतनी नहीं रहती, ठीक है, वो यहां पर देखने की क्षमता कम रहती है, लेकिन इसके अंदर जो सूंघने की क्षमता जो रहती है, किसकी सूंघने की क्षमता और चीजों को टेस्ट करने की जो क्षमता रहती है वो यहां पर बहुत रहती है चूहे के अंदर, ठीक है। तो आपके घर के अंदर भी चूहा होगा, एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है, घर के अंदर चूहा हुआ करे तो प्लीज उसको मारा मत करिए। बहुत से लोग मार देते हैं, जहर वहर मिला देते हैं, या तो पकड़, उनको पकड़ लीजिए, भगाने के बहुत सारे तरीके भी आते हैं, ठीक है। तो सबको ही आप लोग अपने फायदे के लिए मार दोगे, बेचारे जानवर कहां पर जाएंगे, ठीक है। तो ये काम आप लोग कर देना, बेचारों को मारना मत, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, इसका तो देखते आंसर बता दोगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, नीचे दिए गए हमारे देश के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के अधिकांश सामान्य लोगों को नारियल डली हुई कड़ी के साथ उबला हुआ टैपियोका खाना सबसे ज्यादा पसंद है, वो आपको बताना है, ठीक है। अब बताओ भाई टैपियोका किसके साथ आ जाएगा, हमारे देश के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, राज्य की बेसिकली यहां पर बात हो रही है। तो बताओ कौन सा राज्य है जहां के लोग टैपियोका खाते हैं, किसके साथ, कड़ी के साथ टैपियोका खाते हैं। टैपियोका का CTET वालों ने कई बार दूसरा नाम भी पूछ रखा है भाई, कभी तो एग्जाम के अंदर कप्पा दे देता है और कभी जो है कसावा दे देता है। तो ये होता है आपका टैपियोका, जहां ये जो लोग उसको जमीन के नीचे उगाते हैं। यार मैंने आज तक कभी खाया नहीं है ये वाला, ठीक है, लेकिन देखने में कुछ बच्चों ने बताया था सर शकरकंदी जैसा ये लगता है, ठीक है। तो केरल के अंदर जब कभी जाएंगे जब जरूर इस टैपियोका को खाएंगे, क्योंकि ईवीएस के अंदर टैपियोका टैपियोका रहता है, ठीक है। तो कौन से स्टेट का ये आपका, ये आपका केरल का है। तो आंसर नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, जो कि आप लोग बिल्कुल सही दे रहे हो, ठीक है। हाँ, कप्पा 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 कह दो, कसावा कह दो, ये सभी इसी के नाम है जो कड़ी के साथ इसको यहां पर खाया जाता है। ये कौन सी भाई डिश आ गई, ठीक है, ये तो पहचान भी नहीं लग रही। क्वेश्चन पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य के लोग जो होते हैं सरसों के तेल में बनी पकी मछली खाना पसंद करते हैं? अच्छा मछली खाते हैं भाई, मैं वेजिटेरियन बन गया हूं अब, कई सालों से बिल्कुल कुछ नहीं खाता, ठीक है, और जिंदगी भर अब नहीं खा पाऊंगा, मैंने बताया भी था एक वीडियो के अंदर। तो सरसों के तेल में बनी अगर मछली की बात आ जाए तो सरसों के तेल आ जाएगा तो वो हो जाएगा आपका कश्मीर हो जाएगा। लेकिन सरसों की तेल की जगह अगर आपके नारियल के तेल में पकी हुई मछली की बात आ जाए, किसके नारियल के तेल में पकी हुई मछली की बात आ जाए तो हो जाएगा आपका गोवा हो जाएगा। इन दोनों के बीच में यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा, कश्मीर आंसर आपका सही हो जाएगा, और आप लोग बिल्कुल पहले के साथ यहां पर सभी जा रहे हो, ठीक। अगला क्वेश्चन दोबारा आपके सामने स्क्रीन पर, फिर कुछ इसी प्रकार की मेरे ख्याल से नॉनवेज डिश है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, कौन सी डिश दी हुई है।
निम्नलिखित में से वह राज्य चुनिए जहां के लोग नारियल के तेल में पकी हुई मछली खाना पसंद करते हैं। ये तो मैंने अभी बताया क्वेश्चन कि नारियल के तेल में पकी हुई मछली कौन खाते हैं, गोवा के लोग। नारियल के आपको पेड़ ही पेड़ वहां पर देखने को मिलेंगे। नारियल से बनी हुई एक बहुत ये वाली मतलब एक ड्रिंक होती है, अगर किसी को पता है तो जरा कमेंट बॉक्स में बताओ। बहुत लोग डिमांड करते हैं भाई गोवा जा रहा है तो वो मेरे लिए लेकर आना, बताओ वो कौन सी फेमस डिश है। ऑप्शन देता हूँ, हिंट देता हूँ आपको, काजू से रिलेटेड कुछ रहती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, ठीक। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें। तो चलो भाई नीचे दिए गए कथनों पर विचार करते हैं जो कि आप लोग एक एक करके यहाँ पर पूछ रहे हो, ठीक है। ठीक है भाई, अच्छा चलो भाई देखते हैं कि महाराष्ट्र के लोगों को सहजन के फूलों के पकोड़े खाना अच्छा लगता है। बिल्कुल सही बात है, सहजन के फूलों के पकोड़े की बात आ जाएगी तो कहाँ के लोग खाते हैं, महाराष्ट्र के लोग खाते हैं, ठीक है। आप बेसिकली जितने भी आपके खाने के चीज है ना, सहजन के फूल हो गए, नारियल हो गया, आपके उसका हो गया, सरसों के तेल में बनी हुई मछली होगी, तो NCERT के अंदर एक आपका चैप्टर दिया हुआ है, किसने खाया किसने पकाया करके कुछ चैप्टर दिया हुआ है, उसके अंदर इनका सभी का जिक्र दिया हुआ है। अब देखो जितने भी स्टेट है इनको मैंने डिटेल में आपको बता रखा है, आप लोग यूट्यूब पर सर्च मार के देखते रहा करो, जो चाहे कोई भी आपका टॉपिक हो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। उसके अंदर मैंने बताया हुआ है। तो पहला ठीक है, जम्मू और कश्मीर के लोग केले के फूलों की सब्जी खाना पसंद करते हैं। जी नहीं, केलों के फूलों की खानी जो सब्जी पसंद करता है वो करते हैं केरल के लोग करते हैं, ठीक है। ये दूसरा गलत हो जाएगा आपका। उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोगों को कचनार के फूलों की सब्जी यहाँ पर पसंद है, ये सही है भाई, कचनार के फूलों की सब्जी होती है, मैंने भी नहीं खाई, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट और थर्ड यहां पर आंसर आपका सही हो जाएगा, ए और सी यहां पर आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग समझ गए कि जो मैंने बताया एक चैप्टर के अंदर सभी ये दिए हुए कि कहां से आया और किसने ये जो पकाया दिया हुआ है, उसके अंदर ये बेसिकली सभी यहां पर डिश दी हुई है, ठीक। देखिए अगली डिश आपके लिए आ गई, ये रही सामने आपकी स्क्रीन पर, अगली डिश यहां पर आ गई, वो है आपकी हांगकांग में निम्नलिखित में से कौन सा भोजन लोकप्रिय है। तो बताओ हांगकांग के लोग जो होते हैं कौन सा भोजन खाते हैं। सोम जैन जी ने लिंग हू फेन, कौन सा भोजन खाते हैं, लिंग हू फेन खाते हैं। तो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, जो सांप होता है, ठीक है, ये जो सांप होते हैं, देखो मैंने सांप कैसे बनाए, इनको काट देते हैं, मार के इनको ऐसे काट देते हैं और काट कर फिर इसमें अपनी जो भी होती है उबाल उबाल कर इसको, और फिर यहाँ पर मरे हुए सांपों को खाते हैं। यहाँ पर इस वाली पकवान का नाम है आपका, जो सांपों को मार कर ये वाली पकवान बनाई जाती है उसको कहा जाता है वहां पर लिंग हू फेन के नाम से कहा जाता है। तो सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की, वो दे दो आज उनको जो है पोल दे दो। हाँ पोल दे रहा हूं भाई मैं आपको, अब पोल के साथ आप लोग आंसर देते जाना क्योंकि आपको थोड़ा इंटरेस्ट भी बढ़ता जाएगा, इसके माध्यम से आपकी प्रैक्टिस भी होती जाएगी, ठीक है। चलो भाई पोल दे दो इनके, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपके क्वेश्चन। देखो ये यहाँ पर एक आपकी एक पहेली दी हुई है, NCERT के अंदर एक आपका चैप्टर दिया हुआ है, उसके अंदर सारे जो पक्षी होते हैं वहां पर आपकी पहेली दी हुई है। मोर हो गया, तोता हो गया, कौवा हो गया, या ये चिड़िया फाख्ता वगैरह हो गया, ये सब आपकी, और उनके बराबर में पहेलियां दी हुई है और फिर बताना है कि उसका सही आंसर क्या होगा। तो ये बहुत सारी पहेलियां अब CTET के एग्जाम में आने लगी जब से पेपर आपका ऑनलाइन हुआ है, तो सभी के ऊपर नजर डाल लेना, ठीक है। जैसे पहली कौन सी पहेली है, पहली पहेली है कि सिर पर मेरे, सिर पर मेरे ताज है, सुंदर नाच दिखाता हूं, सुंदर पंखों पर नाज है, और बताओ मैं यहां पर क्या कहलाता हूं। तो ये किसकी बात हो रही है, तोते के जी नहीं, फाख्ता की जी नहीं, बत्तख की नहीं, ये बात हो रही है आपके मोर की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, मोर की यहां पर बात हो रही है, जो हमारा नेशनल बर्ड है यहाँ पर, ठीक है। तो आंसर आपका फोर्थ ही आंसर सही हो जाएगा। ये जो पजल आपकी कह रही है मोर के लिए बोल रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से पक्षियों का वह जोड़ा चुनिए जिसकी दृष्टि इतनी तेज होती है कि वह हमारी तुलना में वस्तु को चार गुना अधिक दूरी तक स्पष्ट रूप से देख सकता है। तो कौन कौन से, कौवा और उल्लू जी नहीं, इनके अंदर इतनी दृष्टि नहीं हो सकती। दूसरा चील और गिद्ध, ये आंसर आपका सही हो जाएगा। चील, बाज और गिद्ध, चील, बाज और गिद्ध की जो दृष्टि होती है ना वो हमारी तुलना में चार गुना तेज होती है। अपने शिकार को ऊपर इतनी ऊंचाई पर रहने के बावजूद भी ये मतलब आइडेंटिफाई कर लेते हैं और फिर उसको खा जाते हैं, ठीक है। तो किसकी हो जाएगी आपकी चील, बाज और गिद्ध की, आंसर नंबर सेकंड आपका सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, एक और आपकी पहेली दे दी। अब देखो ये वाली पहेली कौन सी है, इसके ऊपर नजर डालिए। निम्नलिखित पहेली को हल करिए। मेरे आ, मरे जानवर, मेरे नहीं आ, एक सेकंड, मरे जानवर खाकर मैं जगह साफ कर देता हूं, ऊंचाइयों पर उड़ता हूं, बोलो मैं क्या कहलाता हूं, वो आपको बताना है। तो कौवा, कौवा नहीं होगा। कौवे के बारे में कही हुई है जितना मुझे थोड़ा आ रहा है कि रंग है, रंग है मेरा, रंग है मेरे काला, काले काले मेरे पैर, मतलब इस प्रकार से कौवे के बारे में कही हुई है। एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं आ रही, देखना NCERT के अंदर। तो कौवा तो आपका होने सरा। कबूतर भी नहीं होगा, कबूतर के बारे में यही कही हुई है कि पंजे मेरे सलेटी, और मतलब इस प्रकार से उसकी विशेषता की हुई है, मैं गुटर गुटर गु करता हूं, तो इस प्रकार से मतलब आ, इसके बारे में कही हुई है कबूतर, ये भी नहीं होगा। कठफोड़वा भी नहीं होगा आपका, ठीक है। तो कठफोड़वा के बारे में भी कही हुई है कि वो तने के अंदर जो छेद करके अपना घोंसला बनाती है, तो कठफोड़वा की भी वहां पर पजल कही हुई है। ये आंसर हो जाएगा आपका गिद्ध आंसर हो जाएगा, जो मरे हुए जानवर को खाकर अपना मतलब एनवायरमेंट की सफाई करता है, एनवायरमेंट का क्लीनर इसको बोला जाता है, डिटर्जेंट इसको बोला जाता है, जो मरे हुए जानवर को यहाँ पर खाता है, जो गिद्ध है, ठीक है। आजकल खुद ही बेचारा विलुप्त प्रजाति के अंदर आपका आ चुका है, क्योंकि मैंने बताया हुआ एक डाइक्लोफेनेक नाम की दवाई है जो पहले यूज की जाती थी, गवर्नमेंट ने बंद कर दी, उसकी जगह पर अब एक अल्टरनेटिव दवाई निकाली है कि जो मान लीजिए जानवरों को लगाई जाती है, इस दवाई का यूज करिए। तो अब हालांकि इससे सुधार हुआ है, बट अभी इतनी सुधार नहीं हुआ। आप लोग देखते भी होंगे आसपास अब आपको गिद्ध देखने को नहीं मिलते होंगे, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर इसके अंदर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। पोल भाई आप लोगों ने इसको दे दिया है गिद्ध आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में समझ गए। अच्छा, तोते की और जो कोवा है उसकी जरा देखना कौन सी पजल आपको दी हुई है तोते और कोए की, अगर पता है तो बताना, क्योंकि मुझे इतना ही याद है जो मतलब इसकी बताई थी, कोए की बताई थी कि काले काले मेरे पैर है, काले मैं रंग का हूं, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बताई थी, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, तोते की भी बताना, ठीक है, तोते की भी साथ के साथ पजल बताना। इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में टकरा जाएगा, क्योंकि अब क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहां पर पूछे जाते हैं। अगला देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। अच्छा, एक और पजल दे दिया। पजल क्या दिया हुआ है? कुहू कुहू आवाज लगाती, मधुर मधुर में गीत सुनाती, सबके मन को हूं मैं बाती, बोलो मैं क्या कहलाती। तो तू कहलाती है भाई यहाँ पर कोयल। <laughs> तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ आंसर आपका सही हो जाएगा, कोयल। और कोयल के अगर घोंसले की बात करें तो कोयल अपना घोंसला किसके अंदर बनाती है? कोयल अपना घोंसला बनाती है कोए, कोए के अपने उसमें घोंसले के अंदर बनाता है, ठीक है। तो कोआ क्या काम करता है? कोआ बोलता है कि भाई आ कोयल तू अपना घोंसला मत बना, मेरे घोंसले के अंदर रह, खा पी मजे कर और अपना यही अपने अंडे दे, और अंडे को भी तेरे सेने का मैं काम करूंगा। तो इतना जेंटलमैन होता है जो आपका कोआ रहता है, ठीक है। तो ये आंसर आपका कोयल का यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी सभी की भी पजल देखो, जितने एग्जाम में पजल पूछी गई थी वो सब मैंने आपको कराते जा रहा हूं, लेकिन एक दो अगर देखना हो तो आप लोग उसके ऊपर नजर डाल सकते हो, वरना ये भी आपके लिए काफी रहेगी। एक और पजल आपके सामने आ गई, देखो जो मैं अभी बोल रहा था बताकर, रंग सलेटी पंजे गुलाबी, गुटर गु गुटर गु करता हूं, दिन भर शोर मचाता हूं, घरों में अपना घर मैं बनाता हूं, बोलो मैं क्या कहलाता हूं। तो बताओ क्या है? फाख्ता है जी नहीं, कोयल है जी नहीं, मैं हूं कबूतर। कबूतर अपना ये सब चीज एक्टिविटीज करता है, ये उसकी विशेषता है शरीर की। और अपना घर कहां बनाता है? पुराने घर के अंदर अपना ये घर बनाता है, या खंडरों के अंदर अपना घर बनाता है, जो यहां पर कौन रहता है? कबूतर रहता है, ठीक है। तो आंसर आपका थर्ड यहां पर आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला बढ़ते, अगली आपके सामने एक और पजल आ गई। देखो जितनी भी पजल है, मैंने कहा ना आज की वीडियो के अंदर आपकी NCERT खत्म है क्लास थर्ड की, तो देखो सारी पजल आपके सामने आती जा रही है जो आपके एग्जाम में पूछी गई थी, पहले नहीं आती थी। पहले जब पेपर आपका पहली बार ऑनलाइन हुआ है उसके अंदर मोर का पूछा गया था, लेकिन दोबारा वाले ऑनलाइन के अंदर कितनी सारी आपको पहेलियां दे दी, ठीक है। चलो भाई करते हैं इसको सोल्व करते हैं। निम्नलिखित पहेली को हल करिए, ठीक है भाई करते हैं। चोंच है मेरी बड़ी निराली, सुई हो जैसे सिलने वाली, पत्ते सिलकर घर बनाओ, कौन सी चिड़िया मैं कहलाऊं। <laughs> बताओ भाई कौन सी चिड़िया कहलाई जाएगी? कलचिड़ी, शक्करखोरा, दर्जिन चिड़िया या फिर आपका वीवर्ड बर्ड यहां पर ये कहला जाएगा। तो बताओ इसकी सही आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इनके बारे में मैंने आपको कई बार डिटेल में बता चुका हूं, बट पजल के अकॉर्डिंग बताइए, पजल के अकॉर्डिंग आप लोगों का सही आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। ठीक है भाई, देखिए ये आप लोगों ने बिल्कुल सही कहा। देखो यहां पर बात आ रही है सिलने वाले की बात आ रही है, जो पत्तों को सील कर बनाती है। किसको बनाती है? पत्तों को, पत्तों को सील कर बनाती है। आप लोगों को मैंने एक ट्रिक बताई हुई है कि जो दर्जी होता है वह हमारे कपड़ों को क्या काम करता है? सीने का काम करता है। उसी प्रकार से एक दर्जिन चिड़िया होती है जो अपनी चोंच से पत्तों को सीने का काम करती है और फिर अपना घोंसला बनाती है। तो आंसर इसके अंदर आपका दर्जन चिड़िया हो जाएगा, ठीक है। तो ये आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। बाकी ये पक्षी है, इनके ऊपर अलग से पूरी वीडियो मैंने बनाई हुई है, उसके ऊपर जाके देख लेना, वरना आगे वीडियो आने वाली है दूसरी क्लास की, उसके अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि मेरा पूरा का पूरा फोकस क्लास थर्ड के ऊपर है आज इसको पूरा निपटाने के लिए, ठीक है।
आगे देखते हैं आपके सामने एक और पहेली दी हुई है। ये देखो आपके सामने एक और पहेली कि नीचे दिए गए पहेली को सोल्व करिए। पेड़ के तने में छेद बनाऊं, उसमें छिपे कीड़े में खाऊं, टुक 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 कर जगह जाता हूं, बोलो मैं क्या कहलाता हूं। तो देखो पेड़ के तने में छेद कौन बनाती है, ठीक है, ये जो पेड़ होता है तो पेड़ के जो तने के अंदर छेद बनाती है, अब वो छेद बनाकर अपना यहाँ पर रहते हैं, कौन सा होता है, वो तो आपका कटफोड़वा होता है, ठीक है। क्या होता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही हो जाएगा, कटफोड़वा आपका रहता है। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने यहाँ पर दिया। I think इतनी पजल आप लोगों के लिए काफी हो गई होगी, ठीक है, जितनी मैंने आपको बताई हुई है ये सभी वो है जो आपके एग्जाम के अंदर पूछी गई है। तो आप लोग देख सकते हो कितनी सारी सारी जो है पहेलियों को एग्जामिनर ने इस बार आपके एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। तो आप लोग इनको बता सकते हो इजीली अगर आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। किस प्रकार के पक्षी की जो चोंच होती है वो मीट को काटने वाली और ख-, इसको खाने के काम आती है, यानी ये चोंच होती है जो आपके मांसाहारी जो आपके जीव होते हैं, कौन से होते हैं, मांसाहारी जो आपके पक्षी होते हैं, जो उनकी चोंच होती है उनके बारे में बात हो रही है, जो मीट को काटने के काम होती है, ठीक है। और बेसिकली किसकी रहती है, ये रहती है आपके चील, बाज और गिद्ध की। किसकी रहती है आपके चील की, बाज की और आपके गिद्ध की रहती है, ठीक है। इनकी आपकी चोंच रहती है जो आपकी ये रहती है मीट को काटने वाली होती है। तो इस चोंच का आपको ये बताना है कैसी दिखती है, वो आपको बताना है। कोने आकार की जी नहीं, सीधी और पतली चोंच ये भी नहीं होगी, हुक जैसी चोंच होती है, ठीक है। कैसी रहती है आपकी, आ, हुक जैसी चोंच होती है, इस प्रकार की कुछ चोंच रहती है। तो जैसे भी मेरे से बना है तो ये इस प्रकार की चोंच होती है जो मांसाहारी इन वाले पक्षियों की यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। ये आंसर आपका सही हो जाएगा। लंबी पतली जैसी सुई जैसी चोंच इसकी नहीं होती, ये सारस बगुला वगैरह की रहती है। आपने देखा ना बहुत लंबी सी रहती है, ठीक है, पानी के अंदर खड़े खड़े हल्की सी मुंडी घुमाकर मछली को पकड़ लेते हैं, ठीक। तो आंसर आपका थर्ड यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके सामने क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, चोंच से पूछा हुआ एक और क्वेश्चन। तो चोंच के ऊपर और आपके पंखों के ऊपर ऑनलाइन एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, वरना चोंच पोंच कुछ नहीं आती थी इससे पहले ऑफलाइन एग्जाम में, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर कि निम्न में से किन पक्षियों की चोंच में छानने की प्रणाली होती है, यानी फिल्टर करने की प्रणाली किस चोंच के अंदर रहती है, वो आपको बताना है। फ्लेमिंगो यानी हंसावर, बिल्कुल ठीक बात है भाई, जो आपका बत्तख हो गया, जो आपके ये आपके हंसवार हो गया, फ्लेमिंगो हो गए, इनकी जो चोच रहती है ना इस प्रकार से, तो मान लीजिए यहाँ पर कोई भी आ, कीचड़ वीचड़ है, ठीक है, सम, पानी है, कीचड़ है, और उसके अंदर मान लीजिए कोई यहाँ पर मछली है, तो ये क्या काम करते हैं, अपनी चोच से इस मछली को पकड़ा और इस मछली के साथ मान लीजिए यहाँ पर मिट्टी आती है, कूड़ा करकट कुछ भी आता है, तो अपनी चोच से उसे फिल्टर करके उसको बाहर कर देते हैं और सीधा मछली को निगल जाते हैं, जो आपके लंबी चोच वाले होते हैं, ठीक है, फिल्ट्रेशन वाले होते हैं। तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, बाकी पढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपके, ठीक। अच्छा एक बात बताओ, गोरैया दिवस कब मनाया जाता है? कई बार मैं आपको बता चुका हूं, बताइए गोरैया दिवस आपका कब मनाया जाता है, ठीक है।
चलिए बढ़ते अब आपके सामने अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन है आप लोगों के दोस्तों का जो आपका बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, क्योंकि जो काम ये करता है वो काम आप भी करते हो, कि अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकने वाला पक्षी कौन सा होता है। अब कहते हैं सर हम अपनी गर्दन को पीछे थोड़ी घुमाते हैं, रात में तो जगते हो ना, तो रात में जगने वाले को क्या कहते हैं, रात में जगने वाले को बोलते हैं उल्लू, ठीक है। तो आप लोग भी रात को जगते हो ना, पर आप पढ़ने के लिए जगते हो, ठीक है। तो जो अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा दे वो कौन सा होता है, उल्लू। लेकिन अपनी गर्दन को जो झटके से पीछे लेती है, कैसे, अगर मान लीजिए झटके की बात आ जाए, जो अपनी गर्दन को झटके से पीछे लेती है तो वो आपकी कौन सी हो जाएगी, मैना हो जाएगी, ठीक है। और आंसर इसका उल्लू है। और उल्लू की जो है आंखें होती है कैसी होती है, मनुष्य की तरफ रहती है, ठीक है। जो मनुष्य रहते हैं उनकी तरह आगे की तरफ इसकी आंखें रहती है, जो उल्लू की आंखें रहती है, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, इसके ऊपर एक बार यहां पर नजर डालते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, पंखों से लिया हुआ क्वेश्चन है। चलिए नजर डालते हैं इस वाले क्वेश्चन के ऊपर। आंसर आप लोग बहुत सही दे रहे हो, 20 मार्च आपने दिया भाई, ठीक है आपका, ठीक है। गोरैया दिवस जो मनाया जाता है दिल्ली और बिहार का जो आपका राजकीय पक्षी है। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है कि पक्षियों के जो पंख होते हैं विभिन्न रंगों, आकारों और माप के होते हैं। इनके पंख उन्हें उड़ने में भी हेल्प करते हैं और उड़ने के अलावा जो पक्षी के पंख होते हैं वो किसमें इसकी हेल्प करते हैं। तो बताओ सही आंसर क्या होगा, ठीक है। चलो ये पोल जल्दी जल्दी इनको पोल दिया कर, ठीक है, वरना खा जाएंगे इस तुझे, ठीक है, सही जा रही है। चलो अगली बात करते हैं, पंखों की बात करते हैं। विभिन्न प्रकार का भोजन खाने में पंखों की हेल्प से खाना थोड़ी खाया जाता है, ठीक है। चलो भाई उड़ने में तो मदद करते हैं लेकिन खाने में नहीं करते। उन्हें गर्म रखते हैं, क्या रखते हैं, उन्हें गर्म रखते हैं। विभिन्न प्रकार से चलने में जी नहीं, उसके अलावा उन्हें जल से बनाते हैं, क्या बनाते नहीं, विभिन्न प्रकार से चलने में और उन्हें जल से बनाने के अंदर आपका रहता है। अच्छा विभिन्न प्रकार से देखो, अब मुझे जरा ये बता दो, विभिन्न प्रकार से चलने में भी मदद करते हैं, और अगर कोई पक्षी चलता है तो क्या आप उसको बता सकते हो कि पंखों की हेल्प से कौन सा पक्षी चलता है, अगर आपकी नॉलेज के अंदर हो। ये तो पता है कि उन्हें जल से बनाते हैं यानी वाटरप्रूफ बनाते हैं और उन्हें गर, गर, गर्म भी रखते हैं, लेकिन क्या विभिन्न तरीके से चलने वाला कोई पक्षी है या नहीं है, जरा मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोग इसका आंसर बताइए, ठीक है। अभी तो आप लोग पिछले पर ही लगे हुए हो, इस वाले का जरा मुझे आंसर बताइए, क्या कोई ऐसा पक्षी आप लोगों की नजर में है या नहीं है। अगर आपने इस सी का बता दिया, देखो बी और डी तो यहां पर बिल्कुल सही है, क्या विभिन्न तरीकों से चलने में कोई जो पक्षी पंख होते हैं या उसकी हेल्प करता है नहीं करता है, ठीक है। चलो भाई आज हमारे लाइव बीस हजार पहुंच गए, ठीक है। पहली बार आप CTET के एग्जाम में लाइव बीस हजार पहुंचे हैं भाई। <laughs> इस बार CTET के बच्चे वाकई में कम है, वरना हर बार मेरी ऑनलाइन क्लास होती थी तीस हजार पैंतीस हजार का आंकड़ा चलता था, और जो मैराथन क्लास रहती थी उसमें पचास हजार प्लस की क्लासें चलती थी। सीडीपी में पचपन हजार के करीब, ईवीएस में पचास हजार, पेपर एनालिसिस में पचास हजार। एक वीडियो डालूंगा मैं शॉर्ट के अंदर, उसमें देखना कि मतलब कितना बड़ा रिकॉर्ड ऑल ओवर इंडिया के अंदर बना था, हमारी जो लाइव क्लास उसके अंदर बनी थी, ठीक है। तो उसके लिए बहुत शुक्रिया भैया आपका। आज आप लोग बीस हजार पहली बार पहुंचे हो, बट ठीक है, पहली बार के कंपैरिजन में बहुत कम बच्चे हैं इस बार जो CTET में लगे हुए हैं, ठीक है। बीपीएससी में ज्यादातर सब लगे हुए हैं।
अगला क्वेश्चन देखे सामने स्क्रीन पर कि पक्षी निश्चित समय पर अपने पंखों को खो देते हैं, तो यह क्या प्रक्रिया कहलाती है? एक निश्चित टाइम आने के बाद जो पंख होते हैं वो खो जाते हैं, झड़ जाते हैं और उसके बाद फिर नए पंख आते रहते हैं। तो जो पक्षियों को ये आपके खोने की जो प्रक्रिया है, देखो ये आपकी आपकी हाइब्रेशन नहीं होने की, आपकी झंकारना नहीं हो जाएगी, ये हो जाएगी झाड़ना हो जाएगी, मोल्टिंग यहां पर हो जाएगी। आंसर नंबर थर्ड यहां पर हो जाएगा। अच्छा ये बताओ जो आपका हाइब्रेशन होता है वो क्या होता है? क्योंकि पक्षियों के ऊपर जो मैंने आपको क्लास बताई थी तो मैंने आपको हाइब्रेशन और झंकारना दोनों के बारे में आपको बताया था। जरा कमेंट बॉक्स में बताइए, इससे पता लग जाएगा कि आप लोग मेरी पुरानी वीडियो मतलब जो अभी डाली है उसको देख रहे हो नहीं देख रहे, क्योंकि टॉपिक वाइज मैंने आपको सभी चीजें डिटेल में वहां पर करवा भी रखी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि पक्षियों के पंखों के दोनों ओर का जो मुलायम भाग है, ये पक्षियों के दोनों ओर का मुलायम जो भाग है वो यहां पर क्या कहलाता है, जरा उसके बारे में आप लोग आंसर दीजिए। क्या वो बार्ब होता है, रिचिस होता है, क्विल होता है या फिर आपका केलेमस होता है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा। पक्षियों के दोनों ओर का जो आपका मुलायम जो भाग होता है वो यहां पर क्या कहलाया जाता है? ठीक है, तो मुलायम भाग आपका क्या कहलाया जाएगा इसके अंदर, वो कहलाया जाएगा आपका बार्ब कहलाया जाएगा। क्या कहलाया जाएगा? बार्ब कहलाया जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर? ठीक है, ठीक है भाई, बार्ब यहां पर कहलाया जाएगा। रेचिस आपका पंख का मुख्य जो आपका ढांचा रहता है वो आपका रेचिस रहता है। क्विल आपका जो लक वो रहती है पक्षी का जो आपका कठोर भाग रहता है। केलेमस आपका सबसे निचला भाग रहता है। ये पक्षी के जो पंखों के जो चारों टाइप्स है वो मैंने यहाँ पर आपको बता दिए। ठीक है, अब देखो यार पंखों से संबंधित जो क्वेश्चन आ रहे देख रहे हो ना, मतलब किस तरीके के क्वेश्चन एग्जामिनर ने दिए थे डिटेल में। ऑनलाइन एग्जाम के अंदर ये बड़ी दिक्कत थी, एग्जामिनर के पास क्वेश्चन नहीं रहते थे जो है, तो नए नए क्वेश्चन देता था। जब नए क्वेश्चन भी NCERT के खत्म हो गए, चलो नई वाली NCERT से दे दो, नई वाली से खत्म हो जाए चलो यार टेट वाले क्वेश्चन दे दो, मतलब बच्चों का तेल निकालना है दो चार क्वेश्चन के अंदर। अब ऑफलाइन पेपर है और मैं उम्मीद करता हूँ सीबीएसई वाले एक दो से ज्यादा नहीं देंगे। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। निम्नलिखित समूहों में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके दिए हुए। आपकी NCERT के अंदर खाना पकाने के चार तरीके दिए हुए, तो तीन तो आपको ऑप्शन के अंदर दिए हुए, बताइए कौन से यहाँ पर ऑप्शन हो जाएंगे। और एक और तरीका बताइए कमेंट बॉक्स के अंदर कौन सा आपका तरीका यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है भाई, एक सेकंड भाई, आपकी सुपर चैट आई है, क्या बोल रहे हैं? अच्छा कुछ भी नहीं है, वैसे पैसे भेजते रहते भाई आपके। ठीक है, चलो भाई ये आप लोग समझ गए। अब देखिए खाने के पकाने के तरीके देखते हैं, सेक कर, तल कर, भून कर, और आपका क्या हो जाएगा इसके अलावा चौथा ऑप्शन जरा कमेंट बॉक्स में होती है, इसके अलावा आपका क्या हो जाएगा। ठीक है, जब तक मैं आपका एक चीज आपको बताता हूं। देखो ये आपके सिंपल CTET के एग्जाम में ऐसे ही पूछे जाते हैं हर बार, बट एग्जामिनर ने पूछ लिया कि यार निम्नलिखित में से कौन से आपके दो ऐसे आ, मतलब कोई व्यंजन पूछ लिए, ठीक है, या कोई आपके दो पौधे पूछ लिए जिनको भून कर खाया जाता है, जो भूनने वाले जो आपके रहते हैं, ठीक है। अगर भूनने वालों की बात आ जाएगी तो क्या हो जाएगा आपका, भूनने वालों के अंदर आपका भुट्टा हो जाएगा, ठीक है, आपका क्या हो जाएगा, भुट्टा हो जाएगा, या आपका जो शकरकंद है वो आपका हो जाएगा, शकरकंदी जो होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब एग्जामिनर चाहे तो इसको डिटेल में भी दे सकता है, बट सबसे बड़ी बात है CTET वालों ने आज तक सिर्फ यही दिया हुआ है, ये खाने के चार तरीके, इनमें से कोई भी तीन आपसे पूछ लेता है, ठीक है, या चारों भी आप लोगों से पूछ सकता है जो कि आप लोग बता रहे हो, ठीक है। उबाल कर, ठीक है, बिल्कुल ठीक बताया। चौथा तरीका आपका क्या हो जाएगा, उबाल कर हो जाएगा। ये खाने के आपके चारों तरीके होते हैं। सदाबहार क्वेश्चन है, तभी से आ रहा है जब से पेपर आपका मतलब CTET का ऑफलाइन होता था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन के बारे में अब हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए भाई नजर डालते हैं। अब यहां पर देखिए क्या हुआ है कि नीचे दिए गए पदों में से बीज के अंकुरण का सही क्रम बताइए, कि जो बीज का जो अंकुरण होता है, ठीक है, तो बीज किस प्रकार से पौधे के अंदर कन्वर्ट होता है वो आपको यहां पर बताना है। सामने आपको ऑप्शन लिखे हैं कि पत्तियां आने के बाद अल्पवयस्क पौधा अपना भोजन स्वयं बनाता है। जी नहीं, ये तो सबसे बाद की बात होती है, तो सबसे लास्ट वाला होता है, तो क्या होता है, सबसे लास्ट का आपका प्रोसेस होता है, सबसे लास्ट का आपका प्रोसेस होता है। दूसरा है बीज एक छेद से पानी को सोखता है, यह बीजावरण को नम, अ, नरम कर देता है और यह फिर फूट जाता है। यह आपका पहले से हो जाएगा कि एक छोटा सा छेद होता है, उससे पानी को लेता है और उसके बाद ये फूट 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 जाता है, जो इसकी प्रक्रिया चलती है। बीज से अंकुरण होता है और वह ऊपर की ओर यहां पर बढ़ता है। जी नहीं, ये नहीं होगा आपका। इसके बाद इस स्थिति में बेबी पौधा बीज में उपस्थित भोजन से यहां पर जीवित रहता है। ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी इसके अंदर नहीं हो जाएगा, इससे पहले को प्रोसेस आएगा। बीज से एक छोटी जड़ निकलती है, देखो ये आएगा दूसरे नंबर पर, क्या हो जाएगा, बीज से एक छोटी जड़ निकलती है जो कि नीचे की ओर बढ़ती है। उसके अलावा आपका क्या हो जाएगा, उसके अलावा हो जाएगा आपका तीसरे पर ये इस स्थिति में जो बेबी पौधा होता है वो बीज में उपस्थित भोजन से आपका जीवित रहता है। और फिर हो जाएगा चौथे पर ये बीज से अंकुरण होता है और वह ऊपर की ओर बढ़ता रहता है। और पांचवें पर हो जाएगा ये सबसे लास्ट वाला कि पत्ती आने के बाद वो अपना भोजन स्वयं से बना सकता है। तो इस प्रकार से आपका पूरे का पूरा सीक्वेंस है यार, देख लेना ऑप्शन में से कौन सा बने और आप लोग इसका बता देना आप लोग किस ऑप्शन के साथ यहां पर जा रहे हो, ठीक है। आप लोग किसके साथ गए, सी के साथ आप लोग यहां पर गए, ठीक है। तो सी कौन सा आपका, B E D C A, हमने क्या लगाया, बी और डी, नहीं बी ई, हाँ second B E D C और ए, बिल्कुल ठीक बात है। ये इस प्रकार से इसका जो प्रोसेस चलता है, तो आप लोगों ने ठीक बताया, बिल्कुल ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन, ये भी आपका बीजों से लिया हुआ क्वेश्चन है। बीजों का जो अंकुरण होता है वो किसकी अनुपस्थिति में हो सकता है। अब देखो बीजों का अंकुरण पहले स्टेप बाय स्टेप आपने पढ़ लिया, लेकिन अंकुरण जो आपका होता है किसकी हेल्प से हो सकता है और किसका बिना हेल्प के भी आपका हो जाएगा। देखिए सूरज के प्रकाश की, सूरज के प्रकाश को बीजों की इतनी कोई खास जरूरत नहीं रहती, इसके बिना भी अंकुरण हो जाता है बीजों का। वायु की, हवा की मतलब नमी की और मॉडरेट टेम्परेचर की जरूरत होती है, इन तीनों की जरूरत होती है, लेकिन सूर्य के प्रकाश की अनुपस्थिति में भी हो जाता है। तो आंसर इसके अंदर आपका फर्स्ट हो जाएगा, जो कि आप लोग इसके अंदर बिल्कुल सही यहां पर जा रहे हो, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर।
ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है NCERT के अंदर ही आपका दिया हुआ है, ठीक है। बेसिकली मैंने कहा ना जितने भी आपके सारे क्वेश्चन है इसको ढूंढ ढूंढ कर निकाला है। ए, वैसे तो NCERT मैंने सारी पढ़ी हुई है, लेकिन जब मैं क्वेश्चन बना रहा था तो मैं थोड़ा अंदर में तक में भी देख रहा था, मतलब यार कोई ऐसा कंसेप्ट छूट ना जाए बच्चों के लिए, क्योंकि लिख दिया संपूर्ण NCERT तो समझ लो संपूर्ण क्लास थर्ड की आज इसको निपटा दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों को ये मतलब एकदम लगता है कि यार जो कंटेंट होता है जो आप लोग कराते हो इसके पीछे कई घंटे की मेहनत रखी रहती है, ठीक है। कभी कभी तीन बजे सोना होता है, चार बजे तक भी सोना पड़ जाता है इस सारे कंटेंट के लिए, बट उसके बाद फिर जो कंटेंट आता है तो उसके बाद फिर तसल्ली मिलती है, हाँ यार बच्चों को सही दे दिया, ठीक है। तो आज आप लोगों का संपूर्ण क्लास थर्ड का, इसके बाद क्लास थर्ड की मुझे नहीं लग रहा आपको जरूरत ज्यादा पड़ने वाली है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, ब्रेल जो लिपि होती है, ब्रेल लिपि का उपयोग दृष्टिहीन व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। इस प्रकार की लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, तो उभरे हुए के कारण दृष्टिहीन व्यक्ति ने छूकर पढ़ सकते हैं। तो ये बताना है कि जो आपकी ब्रेल लिपि है कितने पॉइंट्स पर आधारित होती है। देखिए इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं, जो NCERT के अंदर भी लिखा हुआ है कि जो आपके लुइस ब्रेल थे, तो लुइस ब्रेल जो आपके तीन साल के जब थे तो तीन साल में जो एक औजार से उनकी आंख चली गई थी, ठीक है, मतलब अपने फादर के औजार से खेल रहे थे तो उनकी आंख खराब हो गई थी। क्या हो गई थी? उनकी आंख खराब हो गई थी। लेकिन यार उनको डेडिकेशन थी, पढ़ने का शौक था। तो उसके बाद उन्होंने क्या आविष्कार करा, एक ब्रेल लिपि का आविष्कार करा। किसका करा? एक ब्रेल लिपि का आविष्कार करा। तो ये जो आपकी ब्रेल लिपि जो बनी होती है ये कितने पॉइंट्स पर आधारित होती है? ये आधारित होती है आपके छह पॉइंट्स पर ही आपके आधारित रहती है। किस पर रहती है? छह पॉइंट्स पर आधारित रहती है। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में बताने के लिए कुछ भी नहीं है, जब पहली बार CTET का पेपर आपका ऑनलाइन हुआ, बस ये भाई साहब तब आपके एग्जाम में देखने को मिला। क्वेश्चन क्या है कि पौधे का वह भाग जो दांत दर्द के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है, सौंफ है, लौंग है, मेथी है या फिर अफीम के बीज है। बताओ यार, ये तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है जो कई बार मैं आपको करा चुका हूं, ठीक है। बताओ किसके साथ आप लोग जाओगे, अभी उसी का आंसर दे रहे हो पहले वाले के। तो लौंग, तो लौंग का यूज किया जाता है दांत दर्द के अंदर, लौंग का यूज किया जाता है, ठीक है। और इसमें कुछ है भी नहीं इतना बताने के लिए या लौंग के अंदर बताने के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसी प्रकार से इन्होंने पटसन का रेशा पूछ लिया कि जो पटसन का रेशा है वो पटसन के पौधे के किस भाग से बनाया जाता है। जो हम लोग रस्सी का यूज करते हैं या फिर उसके अलावा बोरे का हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं, या जो हल्की क्वालिटी के कागज या कपड़े रहते हैं ना उसके अंदर भी इसका यूज किया जाता है, पटसन के रेशे का यूज किया जाता है। तो बेसिकली ये जो रेशा होता है, इस जो पौधा होता है पटसन का, उसको किस भाग से बनाया जाता है? बीज से, जी नहीं, पत्ती से नहीं, फूल से नहीं, तने से बनाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। मैंने कहा ना भाई आज आपके तीस बीस क्वेश्चन नहीं है, आज आपके NCERT खत्म है, तो क्वेश्चन के चक्कर में मत रहना और देखना वीडियो के एंड में कितना आप लोगों का यहां पर स्कोर हुआ है, ठीक है। अगली बात करते हैं स्वच्छंद खेल की बात करते हैं, फ्री प्ले की बात करते हैं, ठीक है। किसकी बात करते हैं? फ्री प्ले की यहां पर बात करते हैं। देखिए दो प्रकार के गेम इससे पहले दिए हुए, एक होते हैं आपके इंडोर गेम आपके जो होते हैं, ठीक है, एक होते हैं आपके इंडोर गेम होते हैं, एक होते हैं आपके इंडोर गेम होते हैं और एक होते हैं आपके आउटडोर गेम होते हैं। कौन से होते हैं? एक होते हैं आपके आउटडोर आपके गेम होते हैं। इंडोर गेम वो गेम होते हैं जो आपके घरों के अंदर खेले जाते हैं, जैसे आप लोग खेलते हो, जैसे चेस आप लोग खेलते हो, कैरम बोर्ड आप लोग खेलते खेलते हो, तो ये सभी आपके इंडोर गेम होते हैं जो आपके घरों के अंदर खेले जाते हैं। आउटडोर गेम वे गेम होते हैं जो घरों के बाहर आप लोग खेलते हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए क्रिकेट आप लोग खेलते हो, ठीक है, क्रिकेट खेलते हो, या मान लीजिए पोलो आप लोग खेलते हो, स्विमिंग वगैरह करते हो, ये सभी आपके आउटडोर गेम हो जाएंगे। और एक हो जाएगा आपका, जब यहां पर बात हो रही है फ्री प्ले की बात हो रही है, तो फ्री प्ले के अंदर जो आपके बाहरी अथवा भीतरी क्रियाकलाप है वो इसके अंदर हम लोग कर सकते हैं, आउटडोर और इंडोर के अंदर जो एक्टिविटीज को कर सकते हैं। तो अगर अगर आपसे गेम पूछ ले तो गेम बता देना। अगर आपके फ्री प्ले की बात करें, यानी जहां पर बच्चा अपने आप सारे तरीके के मतलब अंदर बाहर खेल सकता है, एक्टिविटीज करता कर सकता है, तो आपका फ्री प्ले हो जाएगा। तो आंसर इसके अंदर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर, और आप लोग किसका आंसर दे रहे हो फर्स्ट के साथ आप लोग यहां पर आंसर आप लोग दे रहे हो, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन अगेन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये पूछा हुआ है आपका थीम से। अभी भी इसकी छह थीम तो आपको पता ही है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है। परिवार और मित्र, यानी बात हो रही है आपके फैमिली एंड फ्रेंड्स की बात हो रही है, तो इसमें से निम्न में से कौन सा उप थीम है, ठीक है। देखिए जो आपकी ईवीएस की छह थीम है, इस छह थीम में से दो थीम की आपकी सब थीम दी हुई है, दूसरे वाले की कभी एग्जाम में नहीं पूछी गई, मैं उम्मीद करता हूं आज तक कभी पूछी भी नहीं जाएगी। बट आपकी जो एक यहां पर थीम है फैमिली एंड फ्रेंड्स की, परिवार और मित्र की जो होती है, इसकी यहां पर सब थीम दी हुई है जो आपकी चार सब थीम होती है, ठीक है। अब उन चार सब थीम के बारे में आपको बताना है। देखते हो ऑप्शन में से कौन सी है, things we make and do, जी नहीं ये तो सब थीम होती है। वर्क एंड प्ले क्या होती है, वर्क एंड प्ले जो आपकी होती है इसकी सब थीम होती है। जरा तीन कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, तीन आपकी क्या होती है उनके बारे में यहां पर आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, ठीक है। अगर आप लोग नहीं बताए तो मैं बता देता हूं आपको। इसके अलावा आपकी होती है रिलेशनशिप होती है, आपकी होती है रिलेशनशिप होती है, उसके अलावा आपका एनिमल होता है, ठीक है, उसके अलावा आपका एनिमल होता है, और उसके अलावा आपके प्लांट्स होते हैं, ठीक है, और एक आपकी वर्क एंड प्ले होती है। ये चार आपकी क्या होती है, सब थीम होती है, और किसकी होती है, फैमिली एंड फ्रेंड्स की होती है। तो आपकी सब थीम मैंने आपको बता दी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखें सामने स्क्रीन पर, ये रहा अगला क्वेश्चन, पहली बार पूछा हुआ क्वेश्चन, आपके एग्जाम से इसका लेना देना कुछ भी नहीं है, बट मैंने इसको डाल दिया क्लास थर्ड के NCERT के अंदर, क्योंकि यहाँ पर जैसे वनों की बात पूछी है तो मैंने कहा चलो इसको डाल देता हूं, ठीक है। ऐसे कुछ एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन है उनको मैं इस तरीके से डाल दूंगा, ठीक है। अब यह क्वेश्चन पूछा गया उष्णकटिबंधीय वर्षावन, हालांकि आपकी ईवीएस के अंदर नहीं है, ये आपका सोशल साइंस के अंदर आपका दिया हुआ है, वनों के बारे में जो चैप्टर दिया हुआ है, बट एग्जामिनर ने इसको ईवीएस के अंदर यहां पर काउंट किया। तो उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। ये आपके उष्णकटिबंधीय जो वर्षावन है, जैव विविधता बहुत पाई जाती है, अलग अलग प्रजाति जीवों की प्रजाति यहाँ पर रहती है, वर्षा यहाँ पर बहुत ज्यादा समय तक बनती रहती है, ये आपके उष्णकटिबंधीय वर्षावन होते हैं।
उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन की बात हो जाएगी तो आपका एक तो आप लोग नॉर्थ ईस्ट के स्टेट लिख देना, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट के जो आपको स्टेट होते हैं जो सेवन सिस्टर के नाम से जाने जाते हैं, जिसके अंदर आपके असम, मेघालय, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश वगैरह ये सब मतलब आपके सेवन स्टेट आते हैं। उसके अलावा आपका पश्चिमी घाट के अंदर भी आपको देखने को मिलते हैं, जो आपका पश्चिमी इसमें घाट है कभी ये भी आ जाता है। या फिर आप लोग जैसे केरल या तमिलनाडु की यहाँ पर बात होती है तो केरल और तमिलनाडु के साइड भी ये आपके देखने को मिल जाते हैं, जो आपके उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है। अब ये कहां पाए जाते हैं? पहला ऑप्शन दिया हुआ है असम में, तो असम आपका नॉर्थ ईस्ट के अंदर ही पड़ने वाला आपका स्टेट है, पहले से ही हो जाएगा, इनके अंदर आपके नहीं पाए जाते, तो आंसर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। अब देखो यहां पर घरों के प्रकार शुरू हो गए कि जो जो स्टेट है उसके यहाँ पर घरों की क्या विशेषता होती है उनके बारे में हम लोग एक एक करके बात करेंगे, और आप लोग पहचानना कि आपका कौन सा स्टेट है इसके अंदर, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, चलो भाई आप तो बढ़ते जा रहे हो लाइव, बाईस हजार पहुंच गए आप लोग, ठीक है। चलो देखते हैं अब आपके इसके सामने देखते हैं। अच्छा मैं वीडियो को डलवाऊंगा जिसमें मेरी मैराथन क्लास में पचास हजार प्लस पचास हजार प्लस लाइव गए थे, उसको देखना जो रिकॉर्ड बना था पिछली बार रिकॉर्ड बना था, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में देखते हैं। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि हमारे देश में ऐसे गांव हैं जहां के ग्रामवासी अत्यधिक वर्षा होने के कारण अपने घरों को बांस के खंभों पर जमीन से 10 से 12 फीट ऊंचाई पर बनाते हैं। इन घरों को अंदर, इन घरों के अंदर से लकड़ी का ही यहां पर बनाया जाता है। ये गांव कहां के होने चाहिए? अब देखो यहां पर एक घरों की विशेषता दे दी, और किसके हेल्प से बने होते हैं? ये बांस के खंभों पर जमीन पर ये रहते हैं। ऐसे बांस का खंभा नीचे रहता है, उसके ऊपर घर बने रहते हैं। बेसिकली इसको बनाने का जो रीजन होता है वो इसलिए होता है क्योंकि जो बारिश होती है ना, तो बारिश की वजह से अपने घर को बचाते हैं। जैसे मान लीजिए बारिश ज्यादा हो जाएगी, ठीक है, जैसे आप मान लीजिए जो इसके अंदर ऑप्शन आपका ऑप्शन आपका थर्ड है, असम है, तो असम के अंदर जैसे मान लीजिए बारिश ज्यादा होती है, तो बारिश ज्यादा होगी तो पानी कैसे होगा, ये घर ऊपर है तो नीचे नीचे से पानी निकल जाएगा। जैसे आप लोग कभी आ, ईस्ट यूपी की तरफ जाओगे, पूर्वांचल यूपी की तरफ जाओगे, वहां पर बांस की जगह उस पर आ, जो फर्श करवाकर, मतलब पक्की ईंटें करवाकर उसके ऊपर घर बनाते हैं ताकि पानी वहां पर नीचे से चला जाए, ठीक है। तो वहां पर भी ऐसी व्यवस्था देखने को मिलती है। तो आंसर क्या हो जाएगा, कौन से घरों की निशानी है? असम के घरों की निशानी है। अब असम के बारे में जो जो चीजें वो हम अगली वाली जो क्लास फोर्थ आएगी, फिफ्थ आएगी, उसके अंदर पढ़ लेंगे कि असम का बिहू जो आपका उत्सव होता है, बोरा पोरा, वो सब उसके अंदर हम लोग करने वाले हैं। फिलहाल हम लोग ध्यान लगाएंगे जो हमारी क्लास थर्ड के अंदर जो जो आपका महत्वपूर्ण चीजें दी हुई है, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। ये बताओ ये आपका किसका घर है? सभी किसी विद्यार्थी द्वारा नीचे दिए गए कथन पर विचार करिए। मैं जिस जगह से आई हूं वहां पर पहाड़ी इलाका है, हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है और बर्फ भी पड़ती है। जब ठंड अधिक होती है तो हमें धूप में बैठना अच्छा लगता है, तो हमारे घर पत्थर तथा लकड़ी के बने होते हैं। तो यह छात्रा कहां से आई हुई है? बताओ भाई, कहां से? असम से है, तमिलनाडु से है, हिमाचल प्रदेश से है, फिर राजस्थान से है?
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश। थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ आप लोग जा रहे हो, बिल्कुल ठीक आपका आंसर है, ठीक है। चलो भाई देखते हैं, आज देखते हैं भाई आप लोग कितना स्कोर करोगे आज के टेस्ट के अंदर। ये आप लोगों की आज एक परीक्षा होने वाली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। राजस्थान का पारंपरिक नृत्य जिसमें घूंघट वाली जो महिला है वो नृत्यांगनाएं करती है, सिर पर सात से नौ पीतल के घड़ों को संभालती है, तो इसको क्या कहलाया जाता है? ये भी क्वेश्चन इस बार आपका ऑनलाइन एग्जाम के अंदर पहली बार पूछा गया था, वरना इससे पहले क्वेश्चन नहीं पूछा गया। हाँ, डांस के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, फेस्टिवल के बारे में क्वेश्चन आ जाता है आपके एग्जाम के अंदर, बट इस तरीके की शैली पहली बार आपके एग्जाम में इंट्रोड्यूस हुई, ठीक है। तो कौन सा कालबेलिया? जी नहीं, कालबेलिया तो आप लोगों को पता है सांप के द्वारा जो डांस कराते हैं, उत्सव कराते हैं, उसी प्रकार की मतलब मूवमेंट भी करते हैं जो कालबेलिया पर जो आपके प्रजाति के लोग रहते हैं, ठीक है। कत्थक नहीं होगा, तेरह ताली नहीं होगा, ये होता है आपका भवाई डांस होता है जो कहाँ का होता है? राजस्थान का होता है। तो आंसर नंबर फोर्थ यहां पर इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको कई सारे घरों के प्रकार दिए हुए, तो इन कई सारे घरों के प्रकार में से अब आपको यहाँ पर सही आंसर बताना कौन सा आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलो स्पीड मतलब सही चल रही है हमारी, तभी इतने सारे क्वेश्चन निपटेंगे अगर स्पीड हमारी सही चलेगी तो, ठीक है। चलिए बात करते हैं अब आपके इसके ऊपर बात करते हैं। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि घरों के विषय में बताओ। चलो भाई, लेह में दो मंजिला समतल छतों के मकान होते हैं, बिल्कुल होते हैं। निचली मंजिल पर जानवरों और आवश्यक वस्तुओं को रखा जाता है, बिल्कुल ठीक बात है। ये आपके लेह के जो घरों की निशानी है पहली यहां पर ठीक है। हिमाचल प्रदेश में घर बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं, जी नहीं, अभी मैंने बताया बांस के खंभों पर घर किसके बनाए जाते हैं, असम के बनाए जाते हैं। ऊपर जो आपका क्वेश्चन आ गया। राजस्थान के गांव के लोग कटीली झाड़ियों से इसकी छतें वाली मिट्टी के घरों में रहते हैं। मिट्टी के अगर घरों की बात आ जाएगी तो मिट्टी के घर कहाँ के होते हैं? राजस्थान के मिट्टी के घर होते हैं। राजस्थान वालों भाई चिढ़ मत जाना कि हम तो पक्के के अंदर रहते हैं, बेवकूफ बना रहा है भाई, NCERT के अंदर लिखी हुई है वही मैं आपको बता रहा हूँ, अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहा, ठीक है। जो इनके बारे में अलग चीजें भी बता रहा हूँ ना मैं कि मतलब जैसे ये है ये वो सभी वो है जो आपके NCERT में लिखी हुई है। कभी मेरे ऊपर टूट पड़ा अरे राजस्थान के पक्के कच्चे घर बोल रहा है, ठीक है। आंसर थर्ड सही हो जाएगा। अगले घर है आपके श्रीनगर, इसके अधिकतर लोग हाउस बोटों में यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। अधिकतर लोग हाउस बोट में नहीं रहते, आ, ये तो टूरिस्ट के लिए हाउस बोट का यहाँ पर यूज किया जाता है, जो हाउस बोट यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। डल झील में आप लोगों ने देखी होगी जो आपके हाउस बोट है। आंसर कौन सा ठीक है? ए और सी, फर्स्ट और थर्ड आपका आंसर ठीक है। आ, मतलब देख लेना इसमें कौन सा फर्स्ट और सी, फोर्थ आंसर आपका ठीक है, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं, आपके सामने आ गया ये एक और क्वेश्चन आपका। देखो डल झील की बात हो गई और डल झील ही आ गई, तो डल झील हमारे देश का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है।
इस झील में हाउस बोट है जिनमें लोग रहना पसंद करते हैं। वे शिकारा, ये जो नाव है ना, इसमें बैठकर चप्पू चलाना चाहते हैं। यह झील जिस शहर में स्थित है वहां आपको बताना है, ठीक है। शिकारा नाव की बात आ जाए तो शिकारा नाव को आप लोगों को श्रीनगर से आप पर कंटेक्ट करना है। यार मैंने तो आंसर ही बता दिया, चलो ये नंबर अपने खाते में मेरी तरफ से जोड़ लेना, ठीक है। अगर शिकारा की बात आ जाएगी तो आपका श्रीनगर, और शिकारा की बात आ जाती है तो आपकी केरल के अंदर ये आपकी नाव चलती है, ठीक है। तो यार मैंने तो सारा का सारा इसके बारे में आप लोगों को बता दिया, तो ये एक नंबर मेरा है, इसके अंदर चीटिंग नहीं करना कोई भी, बाद में ईमानदारी से बताना। अगर किसी ने आज ये बता दिया कि मेरे पूरे में से पूरे ठीक है, वीडियो के एंड में फिर देखना उसको यहाँ पर किस तरीके से आज उसके साथ यहाँ पर चीज होगी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर नजर डालते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि एस्किमो अपने घर इग्लू, ठीक है, इग्लू इग्लू वाला नहीं है कि इग्लू इग्लू क्या है, ये इलू इलू क्या है, वो वाला नहीं है, इग्लू यहाँ पर घर है। तो एस्किमो जो प्रजाति रहती है ना, तो बेसिकली ठंडी वाली जगह में रहती है और खाना बदोशी लोग रहते हैं, ठीक है, जानवरों के ऊपर उनको मारकर खाने उन्हीं के ऊपर यहाँ पर निर्भर रहते हैं, जो आपके एस्किमो प्रजाति के लोग रहते हैं। तो ये जो अपना घर बनाते हैं उस घर को कहा जाता है इग्लू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इग्लू कहा जाता है। तो ये इग्लू का जो निर्माण है वो बर्फ से करते हैं। तो ये बर्फ से क्यों बनाते हैं? ये आपको सामने दिख रहा है ना इग्लू का घर, तो बर्फ से कैसे बनाते हैं और इसके अंदर कैसे घुसते हैं? यूं नीचे जमीन में लेट कर ऐसे घुसते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहां से घुस जाते हैं इस वाले इग्लू के घर में। आप लोग कभी घुसे हो या नहीं घुसे? कभी नहीं घुसे होंगे, ठीक है। तो मैं घुसा हुआ हूं। अब क्या हो गया कि आप कैसे पहुंच गए यहाँ पर? अरे भाई एक मॉल के अंदर बना हुआ था तो उसके अंदर मैं घुस गया था, ठीक है। तो इग्लू घर के अंदर जो है यहाँ पर ये बर्फ से बने होते हैं, उसका बेसिकली क्या रीजन होता है? देखो अब जब हम इग्लू के घरों में यहां पर घुस जाएंगे तो इग्लू के घर के अंदर जब घुस जाएंगे, जो हमारी खुद की हीट होती है ना, जो मनुष्य की खुद की हीट होती है, वो खुद की हीट बाहर नहीं जा पाती, क्योंकि बर्फ के घरों से बना रहता है तो वो हीट बाहर नहीं जा पाती, तो इसलिए अंदर का जो टेम्परेचर रहता है वो गर्म रहता है। मतलब अंदर का जो टेम्परेचर गर्म होने का रीजन है वो हम ही है, हमारी हीट की वजह से रहता है, ठीक। तो वरना इतने एडवांस लोग नहीं है बेचारे एस्किमो प्रजाति के लोग, ठीक। तो अगला है ध्रुवीय क्षेत्र में केवल बर्फ ही उपलब्ध है इसलिए बनाते हैं। अरे नहीं भाई, लकड़ी भी वहां पर मिल जाती है, ठीक है। शिकार तभी तो करते हैं वहां के लोग, तभी तो जानवरों को मारकर खाते हैं। नहीं, बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देती। अच्छा, यही से घुसेगा पानी, ठीक है। बर्फ की दीवारों के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती। बिल्कुल सही बात है, दीवारों के बीच में जो हवा रहती है ना, जो अंदर की जो गर्मी रहती है उसको बाहर नहीं जाने देती। तो आंसर आपका थर्ड यहां पर आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। ये आपका थर्ड आंसर इसके अंदर सही हो जाएगा, आप लोग भी थर्ड के साथ जा रहे हो। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये देखो अगला क्वेश्चन आपका बावड़ियों से, ठीक है। चलो भाई बावड़ियों के ऊपर नजर डालते हैं, खासकर जो सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलती है राजस्थान के अंदर देखने को मिलती है, ठीक है। और आज की डेट में तो बेचारी जितनी भी बावड़ियां विलुप्त हो गई है, लोग बागों ने वहां पर अपने घर बना लिए, और वरना आप लोग इसकी पहले की नक्काशी देखते हैं, इसको बनाने का तरीका देखते हैं ना, तो मतलब जैसे आ, बहुत से लोगों ने इसके बारे में कहा भी हुआ है, जो पहले की हमारी भारत की जो व्यवस्था है, जितनी प्रकार की व्यवस्था है वो मतलब इतनी फेमस है, इतनी ब्रॉड है, उसके बारे में क्या ही कहा जाए, ठीक है। तो इस प्रकार की है, बट आज की डेट के अंदर भाई पतन इनका हो चुका है, बावड़ियों का हो चुका है। तो आप लोग देख रहे हो ना बावड़ियों का, तो यहाँ पर ये पानी को संरक्षित करने के लिए इसका यूज किया जाता है, जो बावड़ी को यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने क्या पूछ लिया उसके बारे में नजर डालते हैं कि बावड़ियों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए, ठीक है। चलो भाई देखते हैं बावड़ियों के बारे में नीचे गए कथनों पर। ये मुख्यतः वर्षा रहित क्षेत्रों में ही दिखाई देती है। अच्छा, क्या ये वर्षा रहित क्षेत्रों में दिखाई देती है जहां पर वर्षा नहीं होती? जरा बताओ इसके बारे में, इसके आंसर देखता हूं आप लोग कितने से बताते हो। ये वर्षा के पानी के भंडारण और संरक्षण की पारंपरिक प्रणाली है, ये तो मैंने आपको बता दिया, इसके अंदर तो आप तो लोग नहीं फंसोगे। इनका उपयोग सामुदायिक संसाधन के रूप में किया जाता है, इसको बताओ कि कम्युनिटी के रिसोर्स के रूप में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। यानी जब आपस में मिलकर ये पानी को संचालित करते लेते हैं। मैंने कहा ना पहले के टाइम में, आज की डेट के अंदर तो बहुत कम बची है। बावड़ियों में सीढ़ियां जमीन के नीचे कई मंजिल तक जाती है, परंतु किसी को भी सीढ़ियों द्वारा नीचे पानी तक जाने की अनुमति नहीं होती है। अरे भाई बावड़ी का मतलब ये सीढ़ीदार कुआं, तो ये जो सीढ़ी आपको दिख रही है ना, इनके माध्यम से लोग नीचे जाते हैं और इस पानी को यहाँ पर संरक्षित करते हैं। तो ये तो आपका वैसे भी हो गया। अच्छा ये बताइए आप लोग, अब इसके अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पर क्या आंसर दे रहे हो, जरा मैं आप लोगों के आंसर को चेक कर लेता हूँ, ठीक है। होती है, अच्छा चार के साथ जा रहे हो, तीस के साथ आप लोग जा रहे हो, यानी आप लोग जा रहे हो चार के साथ और तीसरे के साथ, ठीक है। चौथा ए बी सी और यहां पर बी सी डी, यानी आप लोगों ने ए को सही माना है कि ये मुख्यतः वर्षा रहित क्षेत्रों में होती है जहां वर्षा नहीं होती, ठीक है। अच्छा देखो भाई, अगर इसकी बात करें ना तो आपका ये वर्षा रहित क्षेत्रों में ही होती है, और ये मैंने आपको बता दिया था इनका उपयोग सामुदायिक इसके लिए यूज किया जाता है। डी आपका सही नहीं होगा कि यहां पर जो सीढ़ियां होती है उनके द्वारा नीचे तक जाने की अनुमति नहीं होती, अनुमति नहीं होगी तो पानी कैसे लेगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ए, और इसके साथ में बी भी सही हो जाएगा और सी भी ठीक हो जाएगा। वर्षा रहित क्षेत्रों में होती है जहां वर्षा कम रहती है तभी तो बावड़ियों का यूज किया जाता है, वरना ज्यादा वर्षा रहेगी वहां बावड़ियों का क्या काम रहेगा, ठीक है। जैसा आपके एग्जाम में अबू धाबी का पूछ लिया जाता है, वहां बारिश नहीं होती तो वहां पर क्या मिलता है, तेल ही तेल वहां पर देखने को मिलता है, ईंट के उसके रेत के टीले वहां पर देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया हुआ है कि हम शहरी क्षेत्रों में यह देखते हैं कि अधिकांश जो कुएं हैं वो लगभग 40 वर्ष पूर्व पानी भरने के लिए उपयोग किए जाते थे, ठीक है, अब सूख गए है। अच्छा आप लोगों के गांव वांव में कुएं हैं, आप लोगों ने देखा होगा लगभग सब सूख गए हैं, शायद ही कोई कुआं बच रहा है, वरना ज्यादातर सब सूख गए हैं। तो इन कुओं में पानी के सूखने के नीचे दिए गए संभावित कारणों पर विचार करो। ये जो कुएं सूखते जा रहे हैं, ये आप लोगों ने देखा होगा जो हैंड पंप है जो गदर फिल्म के अंदर सनी देओल ने उखाड़ लिया था, ठीक है, तो आपने देखा होगा उसको भी बहुत नीचे गहराई तक अब ड्रिल किया जाता है, थोड़ी बहुत गहराई पर अब पानी नहीं आता, ठीक है। तो इनका रीजन क्या है, सूखने का क्या कारण है आप इसका, ठीक है।
या कह सकते हो ये जो आपका भूमि का जो जल है, ठीक है, जो आपका भौम जल जिसको कह, कह दिया जाता है, यानी कि जो आपका भूमि का जल है, तो भूमि के जल के लो होने के, कम होने के क्या क्या यहां पर रीजन है वो आपसे पूछ लिए, ठीक है। अब उसके बारे में बात करते हैं। पहला, कोई भी कुओं का उपयोग करना नहीं चाहता क्योंकि सभी घरों में टोंटियां लगी हुई है। अरे भाई टोटी लगने का मतलब थोड़ी है कुएं का यूज नहीं करेगा। आप लोग दूर दराज के इलाकों में जाइए जहां पर मतलब इतनी तरक्की नहीं हुई है, ठीक है, बैकवर्ड जो आपके मोस्टली डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर अभी टूटी फूटी कुछ नहीं आई, वहां पर अभी भी कुएं बने हुए हैं, हैंडपंप हैंडपंप लग गया है बेसिकली सरकार की तरफ से, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। लोग विद्युत मोटर द्वारा भौम जल खींचना पसंद करते हैं, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मोटर लगा दी, जैसे इसके आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था कि जो भौम जल होता है, जो भूमि का जल है, उसके लो होने का कारण पूछ लिया था। तो लो होने का कारण क्या होता है, तो आप लोगों ने देखे ट्यूबवेल, देखे आप लोगों ने ट्यूबवेल, तो ट्यूबवेल आप लोगों ने देखे हुए जो खेतों के अंदर होते हैं जिनसे पानी निकलता रहता है, ट्यूबवेल, वो हो गया। उसके अलावा हैंडपंप हो गया, उसके अलावा हैंडपंप भी आपका इसका कारण होता है, ठीक है, जो आपके भौम जल होते हैं उसको लेवल कम होने का कारण होता है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है कि जो विद्युत मोटर मोटर होती है, जो इलेक्ट्रिक मोटर होती है, उसकी वजह से भी आपका ये इसका रीजन है जो जो कुएं सूखते जा रहे हैं, ठीक है। दूसरा सही हो जाएगा, पेड़ों, कुओं और आसपास की जमीन को अब सीमेंट द्वारा ढककर वातावरण को साफ बना दिया जाता है। पहले क्या रहता था, जहां पर भी मान लीजिए कुआं इस तरीके की चीजें है, वहां पर पक्की चीजों का यूज नहीं किया जाता था, अब पक्की चीजों का यूज करते हैं, तो ये भी इसका एक रीजन है, ठीक है। जिन झीलों में वर्षा का पानी इकट्ठा होता था अब वह वहां नहीं है, उन स्थानों पर ऊंचे भवन देखने को मिलते हैं। यानी जहां पर भी वो तालाब बने होते हैं, जिसको आप लोग जोड़ के नाम से भी कह देते हो, वहां पर अब लोग क्या बन गए, घर बना लिए। कुछ लोगों ने तो कब्जा भी कर लेते हैं, जैसा मान लीजिए कोने पर उनके घर बने हुए तालाब की तरह थोड़े थोड़े कि भाई तू उधर से सिरक, मैं इधर से सिरकता हूं, इधर से सिरकते हैं, और धीरे धीरे करके कब्जा भी कर लेते हैं, ठीक है। सरकार के जो तालाब बने होते हैं तो उस पर क्या बना देते हैं, अपने ऊंचे भवन देखने को मिल जाते हैं। तो आपके बी सी डी, तो बी सी डी आंसर इसके अंदर आपका सही हो जाएगा। और आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ ही आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। तो आप लोग देख गए ये जो आपका क्वेश्चन बावड़ी से संबंधित पूछा हुआ था। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, जो अगला क्वेश्चन आएगा इसका आंसर अब आप लोगों को देना है। किसी क्षेत्र में जल की कमी कही जाती है, बताओ किस एरिया में कहोगे कि यार यहां पर जो जल की कमी हो गई है, बताओ किस एरिया के अंदर कहोगे। सभी घरों को रोजमर्रा के कार्यों के लिए पानी मिलता है, या पानी मिलता है तो घर की कमी कैसे हो जाएगी, ठीक है। उस क्षेत्र में पानी केवल नलों से आता है, क्या सिर्फ पानी नलों से आता है या ये इसका रीजन माना जाएगा कि भाई जल की कमी हो गई? <laughs> ये भी नहीं होगा। प्राप्त होने वाला जो पीने का जो पानी है वह खाना पकाने के लिए असुरक्षित है। देखो हम जो पीने का पानी पीते हैं आप सभी को पता है वो कितना ही है, ठीक है। अगर वो असुरक्षित आ गया, हम उसको पी नहीं सकते, खाने बनाने के लिए यूज नहीं कर सकते, तो समझ लेना वहां पर जल की कमी देखने को मिलती है। आंसर नंबर थर्ड यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। प्राप्त पानी से लोग धोने व सफाई का काम कर सकते हैं, ये भी नहीं है, तो आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। अब जरा इसके बारे में नजर डालते हैं, ठीक है।
चलो भाई, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, विश्व जल दिवस। अब देखो जल ही जल की बात हो रही है, ठीक है, बेसिकली जल से संबंधित चीजें आपको पूछी जा रही है। वर्ल्ड वाटर डे किस दिन को मनाया जाता है? 5 जून जी नहीं, 5 जून को मनाया जाता है एनवायरमेंट डे, यानी कि आपका पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ठीक है। कब मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च होगा या 22 अप्रैल होगा? एक होता है जल दिवस, एक होता है आपका पृथ्वी दिवस। क्या होता है? एक होता है आपका पृथ्वी दिवस। दोनों आपके 22-22 को मनाए जाते हैं, बट ये बताओ मुझे 22 मार्च होगा 22 अप्रैल होगा? 22 जून को मनाया जाता है विश्व वर्षा वन दिवस आपका, ठीक है, ये आपका 22 जून को आपको मनाया जाता है। अब जरा इसके बारे में मुझे आप लोग बताइए, इन दोनों में से आपका क्या सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, ठीक है, बिल्कुल 22 मार्च आपका क्या हो जाएगा? विश्व जल दिवस हो जाएगा, और 22 अप्रैल आपका पृथ्वी दिवस हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से चारों दिवस मैंने आपको यहां पर बता दिए। चलो भाई देखते हैं आपके सामने अगला क्वेश्चन क्या आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है ये बेसिकली आपका जो डायरेक्शन वाला जो चैप्टर है वहां से आपका लिया हुआ है। तो अब हमको यहाँ पर डायरेक्शन देखना है किस प्रकार से डायरेक्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो साथ के साथ सोल्व करना, मुझे पता है मेरे से पहले आप लोग इसको सोल्व कर लोगे। देखते हैं इसका किस प्रकार से सोल्व इसको करते हैं डायरेक्शन वाले को, क्योंकि एग्जाम में आता है डायरेक्शन का क्वेश्चन, ठीक है। राधा अपने घर से ढाई किलोमीटर दूर, तो भाई पहले मैं राधा का घर बना लूं, तो ये बना लिया मैंने यहां पर घर, ये घर है किसका? राधा का घर है। तो राधा अपने घर से ढाई किलोमीटर दूर उत्तर की ओर जाती है, तो इसके घर से पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण ऐसे बनेंगे ना, ये पूर्व, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये दक्षिण। तो पूर्व की ओर कितना जाती है? पूर्व की ओर जाती है ढाई किलोमीटर। तो ये मैंने बना दिया, पूर्व की ओर जाती है वो ढाई किलोमीटर जाती है, यहां पर आ गई, ठीक है, ईस्ट की तरफ, ओ, ओ, नॉर्थ की तरफ। उसके बाद उसने पूछा अब वह बाएं मुड़कर, तो अब देखो भाई इसका मुंह इधर है ना, तो इसका दाएं इस तरफ हो जाएगा, बाएं इधर हो जाएगा। तो बाएं मुड़कर, बाएं मुड़कर कितना चलती है? बाएं मुड़कर वह पांच किलोमीटर जाती है। तो बाएं मुड़कर ये कितनी चली गई? बाएं मुड़कर ये पांच किलोमीटर यहां पर आ गई बाएं मुड़कर, ठीक है। और फिर वह बाएं मुड़कर, अब बाएं किधर मुड़ेगी? अब देखो इसका मुंह इधर है, इधर को जा रही है, तो दाएं इस तरफ हो जाएगा और बाएं इस तरफ हो जाएगा। तो फिर वो क्या करेगी? बाएं मुड़कर ढाई किलोमीटर जाती है, तो बाएं नीचे हो जाएगा ना, तो ये हो जाएगी आपकी ढाई किलोमीटर बाएं मुड़कर चली गई, ठीक है। इस वाले पॉइंट पर अब यहां पहुंच गई, तो वह अपने घर से कितनी दूर है? तो देखो यार ये रहा उसका घर, और घर से ये दूरी पूछी है, डायरेक्शन पूछी है। देखो डायरेक्शन क्या हो जाएगी? पूरब इधर है, पश्चिम इधर है, तो क्या हो जाएगा डायरेक्शन? डायरेक्शन हो जाएगा आपका वेस्ट हो जाएगा, नहीं पश्चिम हो जाएगा। और डिस्टेंस की बात करें, देखो पांच ऊपर है और पांच यहां आ जाएगा, तो डिस्टेंस हो जाएगा आपका पांच, यानी पश्चिम दिशा और पांच किलोमीटर। आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों ने निकाल दिया होगा मेरे से पहले, क्योंकि मैं समझाता हूं टाइम लगता है और आप लोग धड़ाधड़ कर देते हो निकाल के, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। ये रहा अगला क्वेश्चन जो आपको स्क्रीन पर दिया हुआ है। ये क्वेश्चन बेसिकली आया है कपड़े वाले चैप्टर से। कपड़े के यार क्वेश्चन पहले नहीं आते थे एग्जाम में, अब एग्जामिनर उनको पूछने लगा हुआ है, ठीक है। आप लोगों ने मेरे वाले नोट्स भी पढ़े होंगे ना, ठीक है, उसके अंदर देखना मैंने सभी प्रकार के कपड़े वपड़े घर दिए हुए।
मेरे नोट्स जो रहते हैं वो हमेशा अपडेट रहते हैं। अगर आप लोग कभी भी देखोगे कि कभी नोट्स की बारी आती होगी CTET के एग्जाम में, तो सबसे पहले ये याद है कि सचिन सर के नोट्स, ठीक है, क्योंकि उनसे आप लोग मतलब बहुत अच्छे नंबर से आप स्कोर गेन करते हो पहले से ही, जब से मैं उनको यहाँ पर देता जा रहा हूँ, ठीक है। तो उसको मैं बेसिकली अपडेट करता रहता हूँ ताकि कपड़े उपड़े घर वर ऐसी चीजें नहीं आती है, तो उसके अंदर आप लोग खुद देखना ईवीएस को कितना अपडेट किया हुआ है। अब एक क्वेश्चन आपके सामने देखिए स्क्रीन पर आ गया, सर्दियों में ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, बिल्कुल रखते हैं भाई आपके, तो ऊन के उष्मारोधी होने का क्या कारण है, क्यों हमें ये गर्म रखता है, क्या इसके उष्मारोधी होने का कारण है? ऊनी रेशे आपस में कसकर जुड़े रहते हैं, ठीक है, कसकर जुड़े रहते हैं, अरे घर वाला घरवाली थोड़ी है, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। अगला है ऊनी रेशों के बीच वायु फंसी होती है एवं वायु उष्मारोधी होती है, दोनों के बीच में क्या फंसी रहती है, वायु यहां पर फंसी रहती है, और जो कि आपकी क्या होती है, उष्मारोधी होती है, यानी कि इंसुलेटर होती है। सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, आंसर सेकंड। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर जो आ गया। अगला क्वेश्चन आपका कि दमन एंड द्वीप की लोकप्रिय कला और यहां पर शिल्पकारी पूछ ली, बताओ भाई इसकी लोकप्रिय कला और शिल्पकारी यहां पर क्या देखने को यहां पर मिल जाएगी, ठीक है, बी बी बी, अच्छा ठीक है भाई <laughs> ठीक है, बांस की शिल्पकारी, वर्ली चित्रकारी, यार वर्ली इसकी तो होती नहीं, वर्ली कहाँ की होती है आपकी, महाराष्ट्र की चित्रकारी होती है, कहाँ की होती है, महाराष्ट्र की आपकी चित्रकारी होती है। पत्थर की शिल्पकारी जी नहीं, कछुए के कवच की शिल्पकारी दमन एंड द्वीप की लोकप्रिय आपकी शिल्पकारी होती है। तो आंसर नंबर फोर्थ आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा काउंट करके देखते रहो कितना आपने बनाया हुआ है, अपना स्कोर भी देखते रहिए। अच्छा अगला क्वेश्चन यार बड़ा सिंपल है, कई बार आपको बता चुका हूं, ये तो बच्चे वाला क्वेश्चन है, लड्डू क्वेश्चन, कि निम्नलिखित में से भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का युग युग्म आपको बताना है। अब देखो ये क्वेश्चन जब से आपका पेपर ऑनलाइन हुआ है तभी से आपके होने शुरू हुए कि भारत के टोटल राज्य कितने हैं, तो टोटल राज्य पूछ ले अट्ठाईस है, अगर केंद्र शासित पूछ ले तो आपके आठ होते हैं। अब जो आपके आठ यूटी होते हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, उसमें से एग्जामिनर कोई भी दो उठा लेता है, ठीक है, या कभी कभी तीन चार भी उठा लेता है, तो आठ के आठ यूटी के बारे में नजर डाल लेना। अब देखो मिजोरम पहला तो गलती हो गया, मिजोरम तो यूटी के नहीं आएगा, झारखंड नहीं आएगा, लद्दाख और आपका पुडुचेरी आ जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, लद्दाख और आपका पुडुचेरी यहां पर आंसर सही हो जाएगा, जिसके बारे में आप लोग डी के साथ, डी के साथ क्यों दे रहे हो भैया आप, ठीक। अच्छा एक कमेंट पहले वाले हैं तीन के साथ, अच्छा मेरे थोड़े पुराने अपडेट कमेंट आ रहे थे, अब अपडेट आए, ठीक है, तो थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते आपके सामने ये रहा एक और क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, यदि कोई किसान अपने खेतों में उर्वरकों और कीटनाशकों के अधिक का इनका यूज करता है और बार बार धान की फसल यहां पर उगाता है, तो इसका आचरण से उस खेत की जो मिट्टी होगी, जो सोइल होगी, वो क्या हो जाएगी। देखिए आप लोगों ने एक बात देखी होगी, हमारे यहाँ पर क्या होता है, खासकर जो हमारा ये नॉर्थ इंडिया जो रहता है, जैसे मान लीजिए कोई भी फसल हम उगाते हैं तो फसल उगाने के बाद उस जो खेत रहता है उस पर फिर कोई दूसरी फसल को उगाते हैं हम, सेम रिपीटेशन नहीं करते फसल का भी। और एक बात और यहाँ पर दी हुई है कि जो हम यहाँ पर कीटनाशकों का यूज करते हैं, बार बार यूज करते हैं इसके अंदर, तो ये जो रीजन होते हैं ना, अगर आप लोग ऐसा करोगे कि एक ही फसल को बार बार उगाते जाओगे या बार बार इतने कीटनाशकों का प्रयोग करते जाओगे, उससे जो मिट्टी होती है ना तो वो यहाँ पर बंजर बन जाती है, ठीक है, भूमि के योग्य यहाँ पर मिट्टी नहीं बनती, तो क्या बन जाती है, आपकी बंजर बन जाएगी। तो यहाँ पर केवल केवल ये इसी प्रकार की फसलों के लिए फोर्थ आंसर यहाँ पर बंजर हो जाएगी, ठीक है, तो आंसर इसके अंदर आपका फोर्थ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखे सामने आपकी स्क्रीन पर, अगला क्वेश्चन बिल्कुल नया क्वेश्चन, <laughs> पता नहीं सीबीएसई वाले भाई कहां से छाट के लाए पिछली बार। मैंने कहा ना था अलग अलग शिफ्ट के अंदर पेपर आ गया तो भाई परेशान थे कि कहां कहां से नए क्वेश्चन दो। अब देखो ये नया क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन आपका मुकुल हस्त मुद्रा, मुकुल हस्त मुद्रा कौन सी होती है, ये देखो ये मुकुल हस्त मुद्रा होती है, ये वाली जो मैं मैंने आपको बनाई हुई है, कौन सी है, ये मुकुल हस्त मुद्रा है, जो सभी उंगलियों के सिरों को जोड़कर बनाती है, ये क्या दर्शाती है। अब एक बात देखो, ये मैंने बना दी मुकुल हस्त मुद्रा, ये बना दी। अब ये दिखने में कैसी लग रही है बताओ, क्या ये दृढ़ निश्चय लग रहा है? जी नहीं। कमल का फूल लग रहा है, फूल फूल तोड़ना लग रहा है, दृढ़ता लग रही है। ये लगती है कमल के फूल जैसी, ये जो मैंने बनाई है आपकी मुकुल हस्त मुद्रा लग रही है ना कमल के फूल जैसी, या कुछ और दिख रहा है? ठीक है, तो देख लेना <laughs> ये कमल के फूल जैसी लगती है। बेसिकली जो मुद्रा बनाते हैं ना, इस मुद्रा को जैसे योग करते हैं या कोई बीमारी हो जाती है तो उसके लिए भी इस वाली मुद्रा का यूज किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए मुद्रा कैसी होती है। एक मुद्रा वो भी तो बनाता है कपिल शर्मा, इस तरीके से बनाता है, ठीक है। वो कौन सी मुद्रा होती है? बाबा जी के ठुल्लू वाली, ठीक है। और ये कौन सी मुद्रा होती है? ये होती है मुकुल हस्त मुद्रा होती है, जो आपके कमल के फूल जैसा लग रहा है। पता नहीं भाई एग्जामिनर ने कहां कहां से क्वेश्चन ऐसे नए नए पूछ ले, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखे सामने आपकी स्क्रीन पर लास्ट क्वेश्चन आ गया, पचासवां क्वेश्चन है देखो आपके सामने, और यहां पर आपकी NCERT थर्ड वाली यहां पर कंप्लीट हो जाएगी। अब देखो पचास क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, आप दुकान से गेहूं लेते हो, लेते हैं भाई, और आपकी माँ उसकी रोटियां बनाती है, बिल्कुल बनाती है, किसी के पिताजी भी बनाते होंगे, बच्चे भी बनाते होंगे। तो गेहूं से रोटी बनाने की प्रक्रिया, ठीक है। अब देखो यहां पर उसने लिखा हुआ है कि आपकी माँ उसकी रोटियां बनाती है। अब यहां पर इसको तो नहीं कहते आप लोग कि सर ये जेंडर स्टीरियोटाइप दिखा रहा है, सर रोटी तो पिताजी भी बना सकते हैं और भी बना सकता है कोई भी, इनको नहीं पकड़ता आप लोग, ठीक है। तो रोटी माँ थोड़ी बनाती है, रोटी कोई भी बना सकता है, ठीक है। तो गेहूं से रोटी बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसके सही क्रम का आपको चुनाव करना है। बताओ भाई, जितने भी आप लोग वीडियो देख रहे हो, खासकर महिला इसका पहला आंसर दे देगी, देख लेना। आप क्या होगे सर जेंडर स्टीरियोटाइप, इनको भी कहा करो, उसके बाद मुझे कहा करो, ठीक है। अब बताओ इसके अकॉर्डिंग आपका क्या आंसर यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। देखो भाई अब कहा है कि एक पात्र में आटा ले, आटा ले ले, ले लिया आटा, आटा गूंदे, रोटी सेके और फिर गेहूं का आटा बनाए। <laughs> यार पहले गेहूं का आटा बनाएंगे, सब होने के बाद फिर गेहूं का आटा बनाएंगे, ये ऑप्शन तो गलत हो गया। गेहूं का आटा बनाए, बना दिया भाई, गेहूं से आटा हमने उसको बना दिया, ठीक है। दुकान पर जाते हो आप लोग या घर के अंदर ही करवा देते हो या बना बनाया आटा लेकर आते हो दुकान से, ठीक है।
एक पात्र में आटे को ले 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 लिया भाई, एक पात्र में आटा ले लिया, आटा को गूंथे, ऐसे जो गूंथा जाता है आटो का। अच्छा एक बात बताओ यार, जैसे जो आटा गूंथते हैं और गूंथने के बाद जो आटा आता है उस पर लेडीजे ऐसे उंगली क्यों मारती है? ठीक है, लेडीजों को देखा है मैंने ज्यादातर, इसमें पुरुषों को नहीं देखा। तो जरा मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। हमारे घर में भी मतलब हमारी मम्मी उम्मी बहन बनाती है तो आटा गूंदने के बाद ऐसे उंगली मारती है उसके ऊपर, ऐसे छापती है, उसका क्या वजह होती है भाई? या अपनी मर्जी से ये सब चीज करे जा रहे हो, ठीक है। आटा को गूंथे, गूंथ लिया और गूंथे आटे के से पेड़े बनाए, ऐसे गोल गोल से पेड़े बना देते हैं, ठीक है। और फिर रोटियां सेके और फिर उसको खाए और फिर घूमे और फिर क्लास देखे। तो पूरा का पूरा प्रोसेस होता है जो आप लोगों का यहाँ पर प्रोसेस दिया है NCERT के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। तो गेहूं से आटा और रोटी बनाने का जो आपका पूरा यहाँ पर प्रोसेस दिया हुआ है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ही आंसर आपका सही हो जाएगा। अब ईमानदारी से बताओ कि आप लोगों का आज कितना स्कोर हुआ है टोटल। आज आपके 50 क्वेश्चन थे, 50 में से बताओ आज आप लोगों का कितना स्कोर हुआ है। और उसके अलावा थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास की है वो मैं आपके लिए आ, कराऊंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर कर दिया करो अपने दोस्त यारों के पास, क्योंकि जो मैं आपको इस तरीके से कंटेंट दे रहा हूँ, मतलब इस कंटेंट के बाद आप लोग यकीन मानिए पूरी मेरी तैयारी 140 प्लस की है, 140 प्लस की है, ठीक है। तो let's see अब आप लोग कितनी मेहनत लेकर करके आते हो अपने एग्जाम में। और अगर आप मान लीजिए ये NCERT प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, मॉक टेस्ट या जैसे सोशल साइंस, साइंस रहता है, संस्कृत वगैरह सब डिटेल में अगर आपको एक जगह देखना है तो आप लोग कोर्स में जा सकते हो sachin academy ऑफिशियल पर। वहां पर अगर आप लोगों ने अभी सारे सब्जेक्ट कवर करने शुरू करे, एग्जाम तक आपका इजीली वो कवर हो जाएगा। CTET में आपको कोई भी टेंशन जरूरत नहीं है, जो भी आपको तरीका ठीक लगे आप लोग यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। अब जरा ईमानदारी से मुझे अपना स्कोर बता दो, आपका स्कोर कितना हुआ है, एक एक करके चेक करता हूँ। देखो पहला ही मैंने पकड़ लिया जारिया, जारिया ने लिखा 50 में से 50। मैंने कहा था एक ऑप्शन मैंने खुद इसकी तरफ से बताया, 50 से 50 वालों को छोड़ा नहीं जाएगा आज, ठीक है। तो 50 से 50 वाले नहीं, ठीक है। अगला बताया भैया आपके साकू कुमारी के 46 है, सबीना के पचास उनचास में से पचास उल्टा लिख दिया। और उसके अलावा आपकी रोशनी प्रजापति के सैंतालीस है, पप्पू यादव कुमार के 20 है, अखिलेश यादव के 45, अखिलेश यादव के 45 नंबर है, ठीक है, अखिलेश यादव के कम नहीं रहने के। ज्ञानवती यादव के भी 40 आपके, ठीक है, वेरी गुड भाई। श्वेता सिंह के आपके 41 है। Bye sir ji, good night, bye Anu, ठीक है। <laughs> तो आप लोगों का स्कोर यार बहुत बढ़िया आ रहा है, मैं जितने भी देख पा रहा हूँ, एक आधे को अगर छोड़ दो तो ठीक है। आ, आटे को चिकना नहीं कर, आ, करके रखते, इसलिए उंगली छाप लगाकर रेस्ट के लिए रह देते हैं, स्वाति ने बताया। अच्छा मतलब और बताओ महिलाओं, मतलब यही रीजन है, कुछ और रीजन है? क्योंकि मैंने देखता हूँ हमारे घर के अंदर भी जब रोटियां बनाती है, बनाने के बाद यूं उसके ऊपर छाप छोड़ देते हैं, ठीक है। स्कोर यार बहुत अच्छा आ रहा है आप लोगों का, ठीक है। अखिलेश के भी आपके 50 में से 50 लिख रहे हैं, उसके अलावा आपके उत्तम के पचास में से चालीस है, संजू साहब सैंतालीस नंबर है। यार स्कोर में देख रहा हूँ कि आपके पचास में से लगभग सभी बच्चों के चालीस प्लस नंबर है, तो अपने आप में बहुत बढ़िया नंबर आप लोगों के लिए आ रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों की मेहनत बहुत बढ़िया चल रही है। चलिए फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूँ। कल मिलते हैं आठ बजे अपनी क्लास के अंदर। और हाँ, बीपीएससी की भाई आपकी मैराथन क्लास भी है, तो आप लोग बच्चों को बोल देना कल आठ बजे ठीक यूट्यूब चैनल पर आ जाए। जिन जिन लोगों का बीपीएससी का एग्जाम है उनको आप लोग बता देना अपने दोस्त यारों को कि सचिन सर के चैनल पर कल आठ बजे बीपीएससी की महामैराथन क्लास होगी बहुत बड़ी, तो वो भी ताकि यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में यही खत्म करता हूँ। मिलता हूँ आपसे कल, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलता हूँ, और तब तक आप पढ़ते रहना, ध्यान रखना। Good night, take care.